Hello everyone, welcome to our channel study hamare sath। मैं हूं देवेंद्र सिंह। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम ugc net history का इम्पॉर्टेंट UNIT 01 उसका सिलेबस पढ़ेंगे, पहले डिटेल में समझेंगे, सिलेबस को पहले अच्छे से समझेंगे और 2011 से लेकर 2023 तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे ही सारे हम इसमें करके चलेंगे। पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हो या फिर आप बहुत लंबे समय से एग्ज़ाम बार बार देते आ रहे हो और आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो रहा, उसके दो कारण होते हैं। पहला तो यह है कि आपने सिलेबस को अच्छे से समझा नहीं है और साथ साथ आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी अच्छे से एनालाइज नहीं किया, आपने समझा नहीं कि यूजीसी क्वेश्चंस कैसे पूछता है, किस तरह के क्वेश्चन पूछता है, किस तरीके से हमें तैयारी करनी है, सिलेबस में क्या क्या दे रखा है। वीडियो थोड़ा सा लंबी हो जाएगी लेकिन आप आराम आराम से देखना। आपकी वीडियो के दौरान बहुत सारी ऐसी आशंकाएं हैं, मैं दूर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सबसे इम्पॉर्टेंट जो मैं कह रहा था कि आपके पास सबसे पहले तो सिलेबस होना चाहिए, ठीक है। सिलेबस का मतलब है कि आपके पास सिलेबस होने का मतलब ये नहीं है कि आपने सिलेबस डाउनलोड करके रख लिया, बाद में उसको पढ़ा ही नहीं, समझा ही नहीं। नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना है। सिलेबस के बारे में आपको एक चीज़ समझा देता हूँ कि सिलेबस का पीडीएफ आपने या तो गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड कर लो, अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आ जाओ। टेलीग्राम पर हमने पहले ही शेयर कर रखा है, वहाँ से आप आराम से डाउनलोड करके उसकी तैयारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स अभी सोच रहे हैं कि हमने पहली बार ये एग्ज़ाम देना है, पहली बार उन्होंने जब मन बनाया है कि यूजीसी नेट में जेआरएफ लेना है तो और हिस्ट्री में लेना है, ख़ास तौर पर हिस्ट्री सब्जेक्ट बहुत फास्ट है, बहुत बड़ा सिलेबस है इसका, तो सिलेबस की अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। सिलेबस में आप लोगों ने पढ़ा होगा, अगर किसी बच्चे ने सिलेबस को अच्छे से पढ़ा है तो शुरू शुरू में जो हिस्टोरिकल टर्म्स आती हैं लगभग 84 के आसपास हैं, उन 84 टर्म्स के आधारित बहुत सारे क्वेश्चन यूजीसी पूछता है, हर बार 3 4 5 क्वेश्चन आ जाते हैं। जितनी भी हिस्टोरिकल टर्म्स हैं उनको एक एक करके हम एक्सप्लेन करेंगे, वो तो हम अलग वीडियो में करेंगे, लेकिन उसके बाद शुरू होते हैं टोटल 10 सेक्शन, UNIT 01 से लेकर यूनिट 10 तक। यूनिट 10 के क्वेश्चंस प्लस उसका सिलेबस हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं, जिसमें हिस्टोरियोग्राफी सेक्शंस के बारे में पूछा गया है। सारे के सारे हिस्टोरियोग्राफी सेक्शन के जितने भी क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं सारे हमने उस वीडियो में डिस्कस किए हैं, सारे की सारी एक्सप्लेनेशन आपको उस वीडियो में मिल जाएगी। साथ साथ उसमें जितना भी सिलेबस है उसको किस तरीके से तैयार करना उसके बारे में भी डिटेल में हमने समझाया है। तो इस वीडियो में हम UNIT 01 जो है उसकी उसका सिलेबस पढ़ेंगे, साथ साथ जितने भी आज तक 2023 तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस भी हम करके चलेंगे, ताकि हमें वहाँ से आइडिया हो जाए कि यूजीसी किस तरह के क्वेश्चंस पूछ रहा है, किस तरीके से हमें सिलेबस को कवर करना है, कौन से टॉपिक के ऊपर ध्यान देना होगा। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको हम थोड़ा बहुत स्किप भी कर देते तो काम चल जाता है, लेकिन कुछ टॉपिक्स बार बार रिपीट हो रहे हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें काफ़ी ज़्यादा इन डेप्थ उनको पढ़ के जाना होगा। पहला यूनिट जो है प्राचीन काल से संबंधित है। दूसरे यूनिट में भी उन्होंने प्राचीन काल के बारे में ही पूछा है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं उसमें, हम दूसरी यूनिट इस वीडियो के बाद डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबी होगी लेकिन आपने पेशेंसली इस वीडियो को पूरा देखना है।
आपको केवल एक ही काम करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो। वैसे सभी कहते हैं, लेकिन जो बच्चे जानते हैं, जो बच्चे मुझसे वाकिफ़ हैं, जिनको मेरे बारे में पता है, मेरे पढ़ाने का तरीका जो है ना वो यूनिक है। बाकी टीचर्स की तरह मैं नहीं पढ़ाता हूँ, तो मेरा अपना ही तरीका है भाई। तो आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना, ठीक है। चलिए पहले सिलेबस को अच्छे से पढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि जब तक हमारे पास स्टार्टिंग में हमारा विज़न ही क्लियर नहीं, हमें पता ही नहीं हमने पढ़ना क्या है, है ना, तो फिर क्या फ़ायदा, फिर कैसे हम ऐसे माथा मारने का कोई फ़ायदा नहीं। बड़ी बड़ी बुक्स इकट्ठी करके बैठ जाएंगे, बहुत सारे राइटर्स ने प्राचीन काल लिखा है, तो सबकी बुक्स इकट्ठी कर लेंगे, उसके बाद हमें यही पता नहीं है कि पढ़ना क्या है, UNIT 01 में क्या पढ़ना है, तो फिर क्या फ़ायदा उसका। सबसे पहले स्रोतों संबंधी वार्ता होती है उसमें। अभी इसमें हमने इन्फॉर्मेशन देनी होती है रिसोर्सेज़ की, कौन-कौन सी रिसोर्सेज है हमारे पास। उन्होंने हमें केवल पुरातात्विक स्रोत यहाँ पर दे दिए, तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमने केवल इनको ही इतना ही पढ़ना है। पुरातात्विक स्रोतों में बहुत कुछ आता है, बहुत कुछ आता है। कैसे उनका अन्वेषण कैसे हुआ, रिसर्च कैसे किया, आर्कोलॉजिकल सोर्सेज कौन-कौन से थे, उसकी एक्सप्लोरेशन कैसे हुई, उसका उत्खनन कैसे किया, पुरातात्विक स्रोतों के बारे में डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। कौन-कौन से राइटर्स ने इसके ऊपर क्या-क्या लिखा, उनकी डेफिनेशंस यूजीसी पूछता है, इतिहास क्या है, इतिहास की डेफिनेशंस यूजीसी ने बार-बार पूछी है, पुरालेख विद्या, मुद्रा शास्त्र की जानकारी, जो जो भी हमें उत्खनन में मुद्राएं मिली हैं, सिक्के मिले हैं, सबके बारे में उन्होंने पूछा है। जैसे अकेला यहाँ पर पुरातात्विक स्रोतों की यदि हम बात करते हैं तो पुरातात्विक स्रोतों में जैसे कि अभिलेख आते हैं, स्मारक आते हैं, सिक्के आते हैं, मूर्तियाँ, चित्रकला, मोहरें आती हैं, उन सब के बारे में पढ़ के हमें जाना ही होगा। तो साहित्यिक स्रोत हमारे पास बहुत सारे हैं, जैसे धार्मिक साहित्य स्रोत हैं, लौकिक साहित्य है। जैसे धार्मिक साहित्यों को भी आगे दो तरह के साहित्य होते हैं, जिसमें ब्राह्मण साहित्य है, ब्राह्मण उत्तर साहित्य। जैसे ब्राह्मण साहित्य के बाद जो साहित्य लिखा गया था, ब्राह्मण उत्तर साहित्य जिसको हम कहते हैं, जिसमें दो तरह के साहित्य का ज़्यादा विवरण आता है, जिसमें बौद्ध साहित्य है, जैन साहित्य है। और बौद्ध साहित्य में भी सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, मिलिंद पन्हो, बुद्ध चरित, दिव्यावदान इत्यादि बहुत सारे हैं, ठीक है, उनके बारे में भी हमें पढ़ना होगा। और वहीं हम यदि जैनिज़्म के साहित्य की बात करते हैं तो उसमें जैसे भद्रबाहु का चरित्र आ गया, भगवती सूत्र आ गया, कल्प सूत्र है, उनके बारे में डिटेल में हमें पढ़ के चलना होगा, ठीक है। इसी तरह से हमें जैसे धार्मिक साहित्यों के साथ साथ लौकिक साहित्य भी आते हैं, और लौकिक साहित्यों में भी बहुत, जैसे कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, कल्हण की राजतरंगिणी, पाणिनि का अष्टाध्यायी, विशाखदत्त का मुद्रा राक्षस, कालिदास हो गया, बहुत सारे बाणभट्ट तरह जितने भी हैं, हरचरित, उस सभी के सभी उसमें आते हैं जो लौकिक साहित्य लिखे गए थे, ठीक है। तो इसके आगे पूछता है कि स्वदेशी साहित्य, अभी जो विदेशी और स्वदेशी साहित्य इसमें सारे आते हैं। जैसे कि कुछ साहित्यकार आए थे जो यूनान के रहने वाले थे, कुछ चाइना के थे, जैसे कुछ अरब के रहने वाले थे। जैसे कि यूनान के जो जितने भी साहित्यकार थे जिसमें मैगस्थनीज, टॉलमी, हेरोडोटस, नियाकर्स वगैरह थे, ठीक है, उन सभी के साहित्य के बारे में हमें पढ़ना होगा। उनका लिटरेचर हमें अच्छे से याद होना चाहिए, उन्होंने क्या क्या चीज़ें लिखी थी हमारे इतिहास के बारे में। तो चाइना से जितने भी आए थे, जैसे फाहियान आया था, ह्योनसांग, इत सिंह और भी थे, ठीक है। तो अरब के यात्री काफ़ी आते हैं, जैसे अल बरूनी तो बहुत पहले आ गए थे, सुलेमान, अल मसूदी, इब्न बतूता, सभी के सभी जितने भी अरबी यात्री थे उनके विवरण हमें बहुत डिटेल में पढ़ने होंगे, ठीक है, तभी जाके हमारा ये सारा के सारा सिलेबस यहाँ तक कंप्लीट होता है। ब्राह्मण साहित्य में जैसे वेद में आपको बता रहा था, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, उपवेद, ठीक है, महाकाव्य, पुराण, स्मृतियाँ जितनी भी हैं सारी की सारी हमने पढ़ के जानी होगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो पशुचारण, खाद्य उत्पादन, नवपाषाण और ताम्र पाषाण युग। यहाँ पर देखो, ये जो बात करें ना नवपाषाण काल की, ताम्र पाषाण काल की, तो यहाँ से हिस्ट्री नहीं पढ़नी है। हिस्ट्री में जैसे धरती बनी, मानव का किस तरीके से एवोल्यूशन हुआ, धीरे धीरे करके मानव की विभिन्न अवस्थाएं हैं उनको पढ़ना है। उनके ऊपर यूजीसी ने एक दो बार क्वेश्चन भी पूछे हैं। जैसे सबसे पहले तो हिस्ट्री का उद्भव कैसे होता है, उसके बारे में कौन से राइटर्स ने क्या क्या डेफिनेशंस दी है, हमें वो पढ़ के चलना होगा। जैसे मानव का विकास होता है, उसकी विभिन्न अवस्थाएं होती हैं, जिसमें Ramapithecus, Homo erectus, Neanderthal, Homo sapiens, sapiens, जैसे अभी हम सेपियंस जाति के लोग हैं तो हमें उसके बारे में भी पढ़ना है। और साथ साथ प्राग ऐतिहासिक काल, पुरा पाषाण काल, उसके बाद जैसे हम आगे बढ़ेंगे मध्य पाषाण काल, उसके बाद आएगा नव पाषाण काल। ध्यान देखो, ताम्र पाषाण युग को कंप्लीट पढ़ना है, इन डिटेल पढ़ना है, कुछ भी नहीं छोड़ने वाला, ठीक है। और किस तरीके से पाषाण युग के लोग रहते थे, उनकी कौन-कौन सी साइट्स हैं, कहाँ-कहाँ से हमें उनके बारे में जानकारी मिली है, कौन-कौन से राइटर्स ने उनके बारे में हमें बताया है, इन डिटेल पढ़ के चलना होगा। यही हमारा सिलेबस है। सिलेबस में बहुत कुछ, बहुत कुछ दे रखा है, लेकिन हम, हम सोचते हैं कि शायद इतना सा पढ़ेंगे तो इतने में काम हो जाएगा। नहीं, इतना नहीं होगा, बहुत इन डेप्थ जाना पड़ेगा, ठीक है। आगे बात करते हैं हम ताम्र पाषाण काल की। देखो, ताम्र पाषाण युग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी वास्ट था। तो इसमें जितनी भी संस्कृतियाँ आती हैं, जैसे कायस्था संस्कृति, मालवा और जौरवे संस्कृति, सभी संस्कृतियों के बारे में भी हमें पढ़ना होगा। इनके वितरण, औजार वगैरह क्या यूज़ करते थे, सारी चीज़ें इन डिटेल हमें पढ़ के चलना होगा, ठीक है। तो सिलेबस हमें ये लाइन एक छोटी सी देता है, लेकिन बहुत कुछ है इसके अंदर। तो यहाँ से यूजीसी ने मोस्टली ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं पूछे, लेकिन फिर भी हमें इसको पढ़ के जाना होगा ताकि हम अपनी अगली जो हमारी समझ है, इसके बाद हम जो सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ेंगे उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि पाषाण काल क्या थे, पूरा पाषाण काल क्या था, मध्य पाषाण काल क्या था, नव पाषाण काल क्या था। उनका टाइमलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा कहता हूँ कि टाइमलाइन को कभी भी मिस मत करो, क्योंकि टाइमलाइन के बगैर हम हिस्ट्री को याद रख ही नहीं पाएंगे।
सिंधु घाटी सभ्यता बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्शन है। बेशक यूजीसी ने अभी यहाँ पर क्वेश्चन पूछना थोड़ा बंद कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हमने इसको पढ़ना ही नहीं है। हमें पढ़ना पड़ेगा क्योंकि ये हमारे सिलेबस का हिस्सा है। यूजीसी ने कहा है कि ये सिलेबस का हिस्सा है, it means that वो यहाँ से क्वेश्चन कभी भी हमसे पूछ सकते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, उद्गम कैसे हुआ, कैसे एग्जिस्टेंस में आई सिंधु घाटी सभ्यता, हताश कैसे हुआ, उसके बारे में राइटर्स ने अलग राय रखी है। उसको एग्जिस्टेंस कैसे मिली उसके बारे में हर राइटर्स ने, जितने भी हमारे हिस्टोरियंस हैं, उन्होंने सब ने अपनी अपनी राय दी है। जैसे चार्ल्स मैसमन सबसे पहले 1826 में उनको टीले मिले थे, उनके बारे में जब उन्होंने एग्जावेशंस किए उसके बारे में उन्होंने कहा कि किस तरीके से ऐसी सभ्यता यहाँ पर रही होगी। बाद में हमारे देश में जब पुरातात्विक विभाग बनाया जाता है और उसके अलेक्जेंडर कनिंघम को उनके प्रेसिडेंट बनाया जाता है तो उनकी अलग स्टेटमेंट थी, ठीक है। जे एफ फ्लीट कुछ अलग स्टेटमेंट देते हैं, दयाराम साहनी, राखलदास बनर्जी, जॉन मार्शल, सबकी अलग अलग राय रही है सिंधु घाटी सभ्यता के उद्भव के बारे में। तो हमें प्रत्येक हिस्टोरियंस के बारे में अच्छे से पढ़ना चाहिए, ठीक है। एनसीईआरटी की बुक में आपको मैप मिल जाएगा बहुत अच्छा, जिसमें उन्होंने जितना भी विस्तार, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता का मेनली जो विस्तार था या तो अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, भारत तक था, ठीक है, पाकिस्तान के बीच में भी था। तो इन चार जो एरिया है, मेन मेन एरिया, इनमें भारत में ख़ासतौर पर बहुत सारी साइट्स मिलती हैं। जो नॉर्थ तक कौन सी साइड थी, साउथ में कहाँ तक विस्तार था, ईस्ट में कहाँ तक था, तो प्रत्येक के बारे में हमें पढ़ना चाहिए। वो केवल आप एक मैप ले लो, मैप में आप सारी जितनी भी जगहें मिली हैं, जितने भी मुख्य स्थल मिले हैं, ठीक है, सभी को एक बार नहीं, दो बार, चार बार, दस बार आप उनको एक बार मैप के ऊपर इंडिकेट करके देखो तो ईजीली आपको याद हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं होने वाली, ठीक है। आगे उन्होंने कहा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग रहते कैसे थे, अधिवास का स्वरूप क्या था, किस तरीके से उन्होंने एग्रीकल्चर को डेवलप किया, किस तरीके से उनका रहन सहन था, किन किन चीज़ों की वह पूजा करते थे, धार्मिक, आर्थिक उनके क्या क्या तरीके थे, किस तरीके से वह व्यापार करते थे दूसरे लोगों के साथ, ठीक है। शिल्प विशिष्टता क्या थी, जितनी भी हमें मूर्तियाँ मिली हैं उनसे उनकी जो शिल्प कला है उसके बारे में जानकारी मिलती है, हमें पढ़ना पड़ेगा। धर्म, समाज, राज्य शासन विधि, सिंधु घाटी सभ्यता का हताश, इन्हीं राइटर्स ने सिंधु घाटी सभ्यता के हताश के बारे में भी कहा है कि किस तरीके से कहा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता कोलैप्स कर गई होगी। कुछ कहते हैं कि बाढ़ आ गई थी, कुछ कहते हैं कि वहाँ पर आर्यों ने इन्वेजन किया, उसके बाद सभी को मार दिया। सबकी अलग अलग राय है, हमें डिटेल में पढ़ना चाहिए। और भारत में ये सबसे पहली प्रथम शहरीकरण की ये एक सभ्यता मानी जाती है। कहा जाता है कि भारत में ये सबसे पहली शहरीकरण की जो सभ्यता थी वो सिंधु घाटी सभ्यता ही थी, ठीक है। ये चीज़ हमें पता है, कन्फर्म है कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि के बारे में हमें नहीं पता है। तो जब हम पढ़ रहे होते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता से हमें जितनी भी चीज़ें मिली हैं उनको हम उत्खनन के बाद ही प्राप्त कर पाएँ और उसके बारे में हमारे पास कोई लिखित जानकारी नहीं है। तो जैसे ही सिंधु घाटी सभ्यता ख़त्म होती है उसके बाद जब वैदिक सभ्यता का आगमन होता है तो वहाँ पर हमारे पास कुछ ना कुछ ऐसी एविडेंसेस मिलती हैं जहाँ से हम वैदिक सभ्यता के बारे में पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो उसमें बहुत सारे हमारे ग्रंथ आते हैं, जैसे ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, सारे आते हैं, ठीक है। तो हमें ये भी पढ़ना होगा उत्तरकालीन वैदिक युग कहाँ से शुरू होता है, ठीक है, उनके बारे में कौन-कौन से राइटर्स ने क्या-क्या दिया, जैसे प्रोफेसर मैक्स मूलर है, बाल गंगाधर तिलक हैं, सभी अपनी अपनी राय रखते हैं। Avinash Chandra Das, Dayaram Sahni, Dayaram Saraswati, Ganganath Jha, there are lots of, ठीक है, सभी को हमने पढ़ना है। और आर्यों संबंधी कुछ विवाद हैं, सभी ये जो राइटर्स हैं सभी अपने अपने विवाद लेके बैठे हैं। इन्होंने किसी ने कुछ कहा कि आर्य उत्तरी ध्रुव से आए थे, जैसे हमारे बाल गंगाधर तिलक जी कहते हैं कि वो उत्तरी ध्रुव से आए थे। मैक्स मूलर कहते हैं कि मध्य एशिया बैक्टीरिया से वे आए थे, और डॉक्टर अविनाश चंद्र दास कहते हैं कि सप्तसिंधु प्रदेश वहाँ से वे आए थे, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि बहुत सारे राइटर्स ने इनके बारे में कहा है कि आर्यन कहाँ से आए थे, ठीक है, और इनके बारे में भी विवाद है, हमने इनको डिटेल में पढ़ना है, यूजीसी यहाँ से क्वेश्चन बना सकता है, ठीक है। और जो आर्यंस लोग थे उनका राजनीतिक सामाजिक संस्थाएं कौन-कौन सी थी, राज्य संरचना कैसी थी, राज्य का सिद्धांत क्या था, वर्ण सिस्टम क्या था, सामाजिक स्तरीकरण कैसा था, धार्मिक दार्शनिक विचार उनके कैसे थे। उसके बाद जैसे ही सिंधु घाटी सभ्यता के बाद वैदिक सभ्यता आती है तो वहाँ पर लोह युग का भी आरंभ हो जाता है। तो लोह युग के बारे में भी हमें डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि लोह युग की जितनी भी जानकारी हमें दक्षिण भारत में मिलती है, ठीक है। दक्षिण भारत में हमें महापाषाण काल की जो एविडेंसेस मिलती हैं उसके बारे में भी यूजीसी हमसे पूछ सकता है, ठीक है। तो यदि हमने हिस्ट्री को पढ़ना है तो क्रोनोलॉजी याद रखो, एक ही मंत्र है। मैं तो हमेशा से ही हिस्ट्री को खुद भी याद रखने के लिए क्रोनोलॉजी को ही इम्पोर्टेंस देता हूँ। तो आपको भी मैं यही कहूँगा कि यदि आपने हिस्ट्री को पढ़ना है, पढ़ाना है आगे बच्चों को, तो क्रोनोलॉजी को समझ के चलिए, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर्स में चीज़ों को याद करने की कोशिश कीजिए। जैसे जैसे आप क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में याद रखोगे उतना ही आप उसको रिकॉल कर पाओगे, ईजिली रिकॉल कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर राज्य शासन व्यवस्था का विस्तार किसका भी, यहाँ पर ये भी हमें <laughs> यूजीसी ने पूछा है। जैसे महाजनपद थे, महाजनपद के बारे में हमें पढ़ना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यूजीसी ने अभी रिसेंटली इसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा था, ठीक है। तो हमारे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सोलह महाजनपद थे, सोलह के सोलह महाजनपद, उनकी राजधानियाँ कौन-कौन सी थी, कौन-कौन से एरिया में वह एग्जिस्ट करते थे, ठीक है, उनके बारे में पढ़ना पड़ेगा। भारत में, भारत का नक्शा आप ले लो, भारत में ये सोलह महाजनपद कौन-कौन से एरिया में एग्जिस्ट करते थे, कि जितने भी महाजनपद हैं उनकी राजधानियाँ इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, उनकी जो जियोग्राफिकल लोकेशंस हैं उनके बारे में ज़रूर पढ़ना पड़ेगा आपको। इन सभी जनपदों का आपस में क्या रिलेशन था, किस तरीके से सारे जनपद जो है इनकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है। बौद्ध ग्रंथ हैं, जैनिज़्म के ग्रंथ हैं, भगवती सूत्र हैं, वहाँ से हमें जानकारी ऐसे ही मिलती है, तभी जाके पता चलता है कि ऐसे कुछ जनपद भी हुआ करते थे, ठीक है। और ठीक इसी समय के साथ साथ बुद्धिज़्म, जैनिज़्म सभी उस समय आजीविक संप्रदाय सभी धीरे धीरे करके एग्जिस्ट करते हैं। ब्राह्मण धर्म में जितनी भी डिस्क्रिमिनेशंस होती हैं उस समय, उसी का कारण होता है कि बुद्धिज़्म पैदा होता है, जैनिज़्म पैदा होता है, आजीविक संप्रदाय पैदा होता है। तो ये सारे के सारे इनके बारे में पढ़ना पड़ेगा। देखो जैनिज़्म, बुद्धिज़्म, इनके ऊपर तो यूजीसी हर बार क्वेश्चन पूछता है। आप ये मान के चलो कि ये वाला जो सेक्शन है ना इतना सा, इस सेक्शन से हर क्वेश्चन पेपर में कम से कम तीन चार पाँच क्वेश्चन आएंगे, बिल्कुल आएंगे। ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप ये मत सोचो कि ये छोटा सा है, इसको पढ़ के जाना पड़ेगा, क्योंकि यूजीसी ने यहाँ से क्वेश्चन पूछे तो हमारा दायित्व बन जाता है कि हम इसको छोड़ें क्यों, है ना। छोड़ने का तो मतलब ही नहीं बनता। यहाँ तक सिलेबस को हमने पढ़ा, अब यहाँ से आगे हम देखेंगे कि क्वेश्चन यूजीसी ने कैसे पूछे हैं। अगर हम उन क्वेश्चंस को करने में सक्षम हो जाते हैं तो समझ लो कि हमारा सिलेबस साथ साथ कंप्लीट है। जैसे सिलेबस में मैंने अभी आपको कहा कि ये वाला सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही कुछ मेन सेक्शन हैं जिनको हमने आइडेंटिफाई करना है। तो ये ये वाला लास्ट वाला पार्ट है ना सेक्शन वन का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें बुद्धिज़्म जैनिज़्म के अलावा वैदिक जो पीरियड है उससे क्वेश्चन यूजीसी हर बार पूछता है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व करते हैं। आपके लिए एक ही काम है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, नीचे अच्छा सा कमेंट ज़रूर किया करो। मैंने देखा है कि बच्चे कमेंट करते ही नहीं हैं। अरे कमेंट करने में क्या दिक्कत है, क्या जाता है आपका। अच्छा सा कमेंट करो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, इससे हमें अच्छा लगता है। आपने यूट्यूब पर अभी तक ऐसी कोई वीडियो नहीं देखी होगी जिसमें इतनी डिटेल में आपको आपके सिलेबस के अकॉर्डिंगली क्वेश्चंस, साथ साथ स्ट्रेटजी किस तरीके से प्लान करना है, किस तरीके से पढ़ना है, किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगा। ये केवल हमारे Study Hamare Sath चैनल पर ही आपको मिलेगा। तो इसके लिए आपको एक लाइक करना बनता है, वीडियो को लाइक कर दिया करो और शेयर कर दिया करो, ठीक है। क्योंकि जैसे आप लाइक करोगे मुझे लगेगा कि हाँ आपको ये वाला कंटेंट अच्छा लगा, तो मैं डेफिनेटली प्रॉमिस करता हूँ कि अगली वीडियो में आपके लिए सेक्शन जो दूसरा है, सेकंड सेक्शन के जितने भी क्वेश्चंस हैं, जो भी उसकी स्ट्रेटजी, जो भी प्लानिंग है, वो सारी करवा दूंगा। धीरे धीरे करके मैं दसों यूनिट के आपको कंप्लीट सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस साथ साथ उसका सिलेबस भी डिटेल में समझा दूंगा। उससे हमारी ब्रॉडवे एक स्ट्रेटजी बन जाएगी कि हमने अपने एग्ज़ाम को प्लान कैसे करना है, तैयारी कैसे करनी है, पढ़ना क्या है, कहाँ से पढ़ना है। मेन चीज़ तो ये होती है कि पढ़ना क्या है, कहाँ से पढ़ना है, बुक कौन सी अच्छी है हमारे लिए। सारी चीज़ें धीरे धीरे करके मैं आपको हर वीडियो में बताता ही रहता हूँ, तो आप इसको भी ज़रूर आगे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन, जब हम सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ रहे हैं या फिर हम वैदिक पीरियड पढ़ रहे हैं, उस समय उस समाज के लोग आपस में किसी न किसी भाषा का तो इस्तेमाल करते हैं ना। जैसे हमारे अभी यहाँ पर जो ग्राम का प्रधान होता है, जो गांव का प्रधान होता है, उसको हम सरपंच कहते हैं, किसी किसी स्टेट में उसको प्रधान कहते हैं। ठीक ऐसे ही उन्होंने पूछा है कि प्रारंभिक वैदिक काल में वज्रपति कौन था। ये जो टर्म्स हैं, ये जो नाम है ना, ये इंपॉर्टेंट है। जब हम वैदिक पीरियड को पढ़ रहे होंगे ना, तो उस समय इन चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना होगा, हमें अच्छे से फोकस करना होगा, उसको अंडरलाइन कर लिया करो किस किस को क्या क्या कहा जाता था। जैसे जहाँ पर जो परिवार का मुखिया होता था, परिवार के मुखिया को क्या कहा जाता था, कुलपति, ठीक है। वज्रपति योद्धा समूह के प्रमुख का जो नेतृत्व करने वाला होता था उसको वज्रपति कहते थे। जैसे संदेश वाहक नहीं, जिसे हम डाकिया कहते हैं, उसे पलगला कहते थे, ठीक है। अर्थपति एक इम्पॉर्टेंट उस समय वर्ड यूज़ होता था जिसको हम मुख्य न्यायाधीश कहते थे, सेनाध्यक्ष को सेनानी कहते थे, परिवार के प्रधान को कुलपति या फिर गृहपति कहते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारी जितनी टर्म्स हैं उसके बारे में हमें पढ़ना होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर तो आपको पता लग गया, ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही आंसर था। निम्नलिखित में से कौन जैन भिक्षुणी बनने वाली पहली महिला थी? जैन धर्म को प्रचारित और प्रसारित करने में टोटल 24 तीर्थंकरों ने अपना योगदान दिया था। जैसा कि आप जानते हैं कि सबसे जो पहले तीर्थंकर थे वो थे ऋषभदेव। महावीर स्वामी सबसे लास्ट में आते हैं क्योंकि 24वें तीर्थंकर उनको माना जाता है। देखो, चेटक की पुत्री पद्मावती से पैदा हुई थी चंदना, ठीक। जैन भिक्षुणी बनने वाली जो पहली महिला थी, तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन ए, ठीक है। भारत में नवपाषाण संस्कृति 10,000 बीसी से लेकर 9000 बीसी के आसपास एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। तो ये हमसे पूछा गया है कि कौन सी ऐसी उसकी विशेषता थी। देखो, घिसकर पॉलिश कर बनाए गए प्रस्तर उपकरण, पहले उनको घिसाया गया था, फिर उनको पॉलिश किया गया था, पत्थरों के औजार बनाए गए थे। क्या ये उसकी विशेषता थी? हल चलाना, बैलगाड़ी, खेती से उपजाए गए जौ और मटर। देखो, नवपाषाण संस्कृति में पशुपालन का सबसे पहले जो प्रारंभ हुआ था, ये आप याद रखिए कि नवपाषाण संस्कृति में सबसे पहले पशुपालन का प्रारंभ होता है और इसी काल में घिसकर और पॉलिश करके बनाए गए जो प्रस्तर पत्थरों के उपकरण थे वो खेती के लिए यूज़ किए जाते थे, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल ठीक थे। वहीं हल और बैलगाड़ी जो थी ये नवपाषाण संस्कृति की विशेषता नहीं रही है। तो इसमें केवल दो ही ऑप्शन ठीक थे, ठीक है, एक और चार। तो आंसर था इसका ऑप्शन सी, ठीक। महापाषाण संस्कृति के साथ इनमें से क्या-क्या संबंधित हैं? ऑप्शन थे हमारे पास लोहे के औजार और उपकरण, घोड़े, जौरवे भांड, सरकफेंगी, डोलमैन। तो देखो, महापाषाण संस्कृति दक्षिण भारत में एग्जिस्ट करती है। इसका यदि हमें समय काल पूछ लिया जाए तो ये 2500 बीसी से लेकर 200 एडी के आसपास का जितना भी समय है उसमें ये संस्कृति एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। तो इसकी विशेषताएं क्या थी, क्या-क्या चीज़ें हमें वहाँ पर मिली हैं? सबसे ज़्यादा जो जिसी ने इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे हैं, तो जब हम इस संस्कृति को पर्टिकुलरली पढ़ रहे होते हैं तो हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि क्या-क्या चीज़ें हमें मिली हैं, किसके लिए ये संबंधित है। ये सारी संस्कृतियों के ऊपर लागू होता है। जब भी आप पढ़ रहे होते हैं जौरवे संस्कृति या फिर मालवा संस्कृति, उनके बारे में जब आप पढ़ रहे होते हैं तो ज़रूर आपको इन चीज़ों के बारे में भी पढ़ना होगा, ठीक है। यहाँ पर हमसे पूछा है कि महापाषाण संस्कृति में क्या-क्या उसके साथ संबंध रखता है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि दक्षिण भारत में ये एग्जिस्ट करती थी।
प्राग ऐतिहासिक युग से लेकर के ऐतिहासिक युग की जो शुरुआत है यहाँ से ही मानी जाती है, ठीक है। तो लोहे के औजार और उपकरण ये तो उनकी विशेषता थी। घोड़े वह व्यापार के लिए इस्तेमाल करते थे। जौरवे भांड भी उस संस्कृति की विशेषता रही है और सरकफेंगी ये भी उसकी विशेषता रही है। और जो डॉलमन है, डॉलमन एक प्रकार का मेगालिथिक टोम्ब होता है। मेगालिथिक टोम्ब का मतलब ये हुआ दो या दो से ज़्यादा जो पत्थर इकट्ठे करके एक टेबल नुमा आकृति बनाई जाती है उसको डॉलमन कहते हैं। तो ये वाली जो संरचना थी इस संस्कृति की विशेषता नहीं है, ठीक है। तो केवल चार ऑप्शंस बिल्कुल ठीक थे, एक दो तीन और चार। तो आंसर था इसका ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो के साथ हमने मिलाना है। पुरातात्विक स्थल और उनके प्रवेश कहाँ पर वह एग्जिस्ट करते हैं। मैं पहले ही आपको ये कह चुका हूँ, ये क्वेश्चन जो है ना ये आपके मैप की डिमांड करते हैं। अब यहाँ पर देखो, जब हम पढ़ रहे होते हैं ना, मैंने पहले ही आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन और भी आएंगे, पहले ही मैं आपको ये समझा चुका हूँ कि आपको मैप का इस्तेमाल बहुत अच्छे से करना होगा, ठीक है। अगर आप प्राचीन काल को खास तौर पर पढ़ रहे हैं जिसमें पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, पुरा पाषाण काल, वहीं साथ साथ यदि आप हड़प्पा सभ्यता के ऊपर भी गए हैं ना, तो उसकी जितनी भी साइट्स मिलती हैं सबको एक बार लोकेट करके देखो मैप के ऊपर, ताकि आपको वो अच्छे से याद हो जाए, ठीक है। जौरवे संस्कृति जो है महाराष्ट्र के साथ संबंधित है। कायथा संस्कृति मध्य प्रदेश के साथ संबंधित है। ओजियाना ये एक राजस्थान में पड़ने वाली साइट है, ठीक है। और रोजती ये गुजरात में पड़ती है, ठीक है। अब इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आंसर मिला के देखो, ए का दो होगा, बी का तीन, सी का चार और डी का एक। तो ये है ऑप्शन एक में है, ठीक है। A is answer of this question. आप इसकी थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो ये क्वेश्चन आपके गलत नहीं होने चाहिए। यूजीसी अब ये क्वेश्चन वैसे कम पूछ रहा है, लेकिन हमें पढ़कर तो जाने होंगे, क्योंकि यूजीसी ने अगर पूछे हैं क्या पता कहाँ से रिपीट हो जाए। कुछ ऐसी स्टेटमेंट है, आगे चल के मैं वो भी बताऊंगा कि कौन सी स्टेटमेंट अभी रिसेंटली रिपीट हो रही है, प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन में से कौन सी स्टेटमेंट अभी रिपीट हो रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम पढ़ रहे होंगे तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। वैदिक नदियां और उनके वर्तमान नाम। यूजीसी वैसे ये क्वेश्चन भी अभी कम पूछ रहा है, लेकिन अगर कहीं ना कहीं स्टेटमेंट में तथ्य बनाकर, फैक्ट बनाकर अगर पूछ ले, क्या हम उसको गलत करेंगे? नहीं ना, हमें गलत नहीं करना है ना, हमें तो उसको अच्छे से करना है। जो वर्तमान वैदिक नदियां हैं उनके वर्तमान नाम क्या क्या हैं, जैसे आस्कनी, परुष्णी, शतुद्री, बिपाशा। सिंपल से इनको दो तीन बार लिखोगे तो याद हो जाती हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे जो परुष्णी नदी है बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इतिहास में इसका नाम आता है, ठीक है। त्रेता युग में एक युद्ध लड़ा गया था, दस राज्य युद्ध, वो परुष्णी नदी के ऊपर ही लड़ा गया था, जिसमें भरत जन के और दूसरे और जन थे जिन्होंने आपस में युद्ध किया था, और राजा सुदास जो थे उसमें विजयी रहे थे।
तो ये इंपॉर्टेंट एक नदी है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। परशुनी नदी का जो नाम है वर्तमान वो है रावी। तो आप इसको मिला के देखो, यदि आप ऐसे थोड़ा सा एलिमिनेट करके भी नहीं, अगर आपको पता तो आप एलिमिनेट करके भी आप कर सकते हैं। जैसे बी का यहाँ पर तीन था तो बी का तीन यहाँ पर केवल ऑप्शन एक में ही है, ठीक है। तो आप सीधा इसका आंसर भी लगा के जा सकते थे, कोई मुश्किल नहीं था, ये क्वेश्चन आसान था, ठीक है। तो अब मिलाओ इसको। आस्कनी चिनाब का नाम है, जो शतुद्री है ये ब्यास को कहते हैं, विपाश जो है ये सतलुज नदी का नाम है, ठीक है। तो अब इसका आंसर था ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, सूची एक को सूची दो के साथ मिलाई। महाजनपद और उनकी राजधानियाँ, टोटल सोलह महाजनपद हैं जिनके बारे में जानकारी हमें या तो भगवती सूत्र में मिलती है या हमें अंगुत्तर निकाय में मिलती है। दोनों में ही सोलह महाजनपद के बारे में पता लगता है। एक बुद्धिज़्म का ग्रंथ है और एक जैनिज़्म का ग्रंथ है, ठीक है। अब इनकी राजधानियाँ इंपॉर्टेंट है, तो राजधानियों के बारे में यूजीसी ने प्राय क्वेश्चन पूछे हैं और अब रिसेंटली भी वह महाजनपद काल से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इसका मतलब हुआ कि हमें इनको पढ़ के जाना चाहिए, ठीक है। जहाँ पर देखो जो अश्मक थी इसकी राजधानी थी पोटन, बहुत इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अश्मक की राजधानी थी पोटन और चेदी की जो राजधानी थी वो थी सुक्तिमती, ठीक है। तो याद रखिएगा, इनको आप एक दो बार लिखोगे तो आपको याद हो जाएंगी। दक्षिणी पंचाल थी काम्पिल्य, इसकी राजधानी थी, और सुरसेन की राजधानी थी मथुरा। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मिला के देखो, ए का तीन होगा, तो ए का तीन यहाँ पर सिर्फ ऑप्शन सी में था, ठीक है। C is answer of this question. नीचे दो कथन दिए गए हैं, यूजीसी के ये फेवरेट सेक्शन है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कन्फ्यूज जरूर करते हैं, मैं हमेशा ही आपको इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का तरीका समझाता ही रहता हूँ। देखो कि दोनों स्टेटमेंट या तो हमें पता होनी चाहिए, अगर हमें इन स्टेटमेंट के बारे में पता है तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो हम इस क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। अगर हमें पता ही नहीं है फिर भी हमें तुक्का लगाना पड़े तो फिर मुश्किल है, ये क्वेश्चन तब गलत होते हैं। इनके ऊपर असेसमेंट करना, इसको गैस लगाना इन क्वेश्चंस को बहुत मुश्किल है। मैं नहीं कहता हूँ कि आप गैस करके गलत करो, आप पढ़ के सही करो, ठीक है। चलिए, ऐसा माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के दजला फरात नदी घाटियों के लोगों के साथ व्यापारिक संबंध थे। बहुत सारे साक्ष्य हमें मिलते हैं, तो ये बिल्कुल कथन बिल्कुल ठीक है। ऐसा कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं है जो मेसोपोटामिया के साथ व्यापारिक संबंधों की परिकल्पना की पुष्टि करता हो। देखो, हमें बहुत सारे ऐसे साक्ष्य मिलते हैं जो मेसोपोटामिया के साथ व्यापारिक संबंधों की परिकल्पना की पुष्टि करते हैं, तो ये कथन बिल्कुल गलत था, ठीक है। दो में से एक गलत है तो आंसर तो फिर सीधा ही आ जाएगा ना, तो ए सही था तो और आर गलत था, तो आंसर था इसका ऑप्शन सी। अगर मान लो दोनों ठीक हैं, जहाँ उसकी व्याख्या कैसे करते हैं, आगे चल के वो भी क्वेश्चन आएंगे, मैं वो भी आपको समझाता हूँ कैसे हमने उनको अटेम्प्ट करना है। निम्नलिखित में से किस पुरापाषाणकालीन स्थल पर एल्यूशन औजारों के साथ पशुपात चिन्ह के समुच्चय का साक्ष्य हमें मिलता है?
तो ऑप्शन है हमारे पास अतिरापक्कम, भीमबेटका, हुंसी, पलेरू। देखो अल्यूशन संस्कृति को हैंडेक्स संस्कृति, मद्रास संस्कृति भी हम कहते हैं। जो पुरापाषाण संस्कृति की अल्यूशन संस्कृति है उसको मद्रास संस्कृति का नाम कृष्णा स्वामी ने दिया था, ठीक है। और सबसे पहले अठारह में मद्रास के निकट अतिरापक्कम से प्रोफेसर किंग के द्वारा कुछ औजार प्राप्त किए गए थे और ये इस प्रश्न का उत्तर तो ऑप्शन ए है। और उन औजारों के साथ ही हमें पता लगता है कि उनके ऊपर जो पशु के पद चिन्ह भी उसके ऊपर उत्कीर्ण कर रखे थे। तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन ए, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सिकंदर का भारत से वापस जाना, पर्सिपोलिस का दहन, सिकंदर के द्वारा हिंदुकुश को पार पूर्वी ईरान पर विजय प्राप्त करना और सिकंदर के साम्राज्य का त्रिप्रादेशीय में विभाजन होना। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनकी डेट, इनकी ईयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सभी आसपास ही हैं, तो इसका मतलब ये थोड़ा मुश्किल पैदा ज़रूर करते हैं। सिकंदर का भारत से वापस जाना, जब सिकंदर भारत से वापस गया था तो उस समय चल रहा था तीन सौ छब्बीस B C, three twenty six B C. और पर्सिपोलिस का दहन हुआ था पाँच सौ बाईस से लेकर चार सौ छियासी बीसी के दौरान, ठीक है, पाँच सौ बाईस बीसी से चार सौ छियासी बीसी के बीच में, ठीक है। और सिकंदर के द्वारा हिंदू कुश के पार पूर्वी ईरान पर आक्रमण कर दिया था उसने, वो किया था तीन सौ सत्ताईस बीसी में, ठीक है, थ्री ट्वेंटी सेवन बीसी में। और सिकंदर के साम्राज्य का विभाजन हो गया था, ये हुआ था तीन सौ तेईस बीसी में, ठीक है, थ्री ट्वेंटी थ्री बीसी में। तो अब मिलाओ इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में क्या होना चाहिए इसका आंसर। सबसे पहले आएगा दो, ठीक है, पेरिपोलिस का दहन, तो दो आएगा यहाँ पर ऑप्शन डी में, तो उसके बाद तीन, एक और चार, तो आंसर है इसका ऑप्शन डी। भारतीय उपमहाद्वीप के निम्नलिखित में से किस नवपाषाणकालीन स्थल पर फसल उत्पादन का प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त होता है? किली गुल मोहम्मद, कोट दीजी, मेही या फिर मेहरगढ़। धीरे धीरे करके जैसे जैसे एग्जावेशंस हो रहे हैं तो नई नई एग्जावेशंस के अकॉर्डिंगली जो नए नए एरिया हैं वो हमें पता चल रहे हैं कि कौन सी जगह पर सबसे प्राचीन काल में वहाँ पर कृषि होती थी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखना है कि जो भारतीय उपमहाद्वीप में पड़ने वाले नवपाषाणकालीन स्थल ऐसे कौन से थे। तो भारतीय उपमहाद्वीप पूरे का पूरा ही था, जिसमें पाकिस्तान, बलूचिस्तान, अफ़गानिस्तान, वो पूरे का पूरा एरिया उस समय भारतीय उपमहाद्वीप ही पड़ता था, ठीक है। तो वहाँ पर हमने देखना है कौन सी जगह से हमें प्राचीनतम खेती के साक्ष्य में प्राप्त होते हैं, किली गुल मोहम्मद, कोटदीजी, मेही या फिर मेहरगढ़।
आप सबने सुना होगा कि जो मेहरगढ़ है ये हड़प्पा काल का सबसे प्रमुख स्थल माना जाता है। यहाँ से हमें गेहूं की तीन और जौ की दो किस्मों की खेती किए जाने के हमें प्रमाण मिलते हैं। याद रखिएगा, मेहरगढ़ को बलूचिस्तान की रोटी की टोकरी भी कहा जाता है। ठीक है, पहले यही माना जाता था कि सबसे ज़्यादा जो प्राचीनतम साक्ष्य हमें मिलते हैं वो हमें मेहरगढ़ से ही मिलते हैं, लेकिन अब जो नई एग्जावेशन हुई है वो उत्तर प्रदेश में एक जगह पड़ती है कबीर नगर ज़िले में, लाहौरा देवा। ठीक है, वहाँ से अभी हमें कृषि के जो प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं, माना जाता है वो 8000 बीसी से लेकर 9000 बीसी के आसपास की हैं। ठीक है, तो अब हमारे पास जो नई एविडेंसेस मिली हैं, लाहौरा देव सबसे प्राचीनतम स्थलों में से एक स्थल है जिसमें खेती के प्राचीनतम साक्ष्य हमें मिलते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी। ठीक, निम्नलिखित में से किस स्थल पर 2001 में जीवाश्मीकृत मानव शिशु कपाल पाया गया था? 2001 में केरल के विश्वविद्यालय के एक प्रोफेसर हैं राजेंद्रन, उन्होंने विल्लापुरम जिले में जो तमिलनाडु में पड़ता है, उन वहाँ पर एक जगह पड़ती है ओडाई, वहाँ से मानव शिशु कपाल की प्राप्ति की थी। तो इसका सही आंसर तो ये होना चाहिए, लेकिन यूजीसी ने इसका सही आंसर ये नहीं माना है। यूजीसी कहता है कि उन्नीस सौ बयासी में नर्मदा घाटी के किनारे पर एक जगह है हथनौरा, वहाँ से मानव के कंकाल की खोपड़ी का भाग मिला था, जिसका जब कार्बन डेटिंग से आंकलन किया गया तो ये माना गया कि ये तीन लाख पचास हज़ार वर्ष पुराना है। तो यूजीसी इसका आंसर मानता है हथनौरा। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। ठीक है, C is the answer of this question. Actually इसका आंसर डी होना चाहिए, लेकिन यूजीसी भाई यूजीसी यूजीसी है, उसको चैलेंज तो हम कर ही नहीं सकते। ठीक है, लेकिन यदि हम इसका आंसर मान के चलें तो डी भी मान सकते हैं और सी भी मान सकते हैं, दोनों आंसर इसके वैलिड होंगे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं कहता हूँ ना कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में से बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। बार बार रिपीट होने का मतलब है कि यूजीसी कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी ना किसी ऐसे फैक्ट को उठा के पूछ ही लेता है। तो यहाँ पर देखो, उन्होंने बुद्ध के अपने अस्थि अवशेषों पर स्तूपों के निर्माण का आदेश दिया था। अभी 2023 में जून में जो क्वेश्चन पेपर पूछा गया था, ये फैक्ट बिल्कुल रिपीट हुआ है उसमें। ठीक है, तो बिल्कुल ये कथन सही है कि महात्मा बुद्ध ने अपने अस्थि अवशेषों पर स्तूपों को निर्माण करवाने का आदेश दिया था। स्तूपों के निर्माण की प्रथा प्राक बौद्ध काल में थी। बिल्कुल ये भी सही है कि बौद्ध काल से पहले भी स्तूप बनवाने का जो कार्य था वो चलता था। उसी को देखते हुए महात्मा बुद्ध ने अपने शिष्य आनंद को ये आदेश दिया था कि उनके जो अस्थि अवशेष हैं उनके ऊपर भी स्तूपों का निर्माण करवाया जाए। ठीक है, और जैन धर्म वालिम्बियों ने भी प्रारंभिक काल में स्मारक के इस रूप का निर्माण किया था। यस, ये भी बिल्कुल ठीक है। सारनाथ का वर्तमान धमेख स्तूप प्राचीनतम स्तूपों में से एक है।
तो यही गलत है, ठीक है। देखो सारनाथ का जो वर्तमान में धमेख स्तूप है ये प्राचीनतम स्तूपों में नहीं आता है, क्योंकि इसकी रचना मौर्य सम्राट जो थे अशोक, उन्होंने की थी। कब की थी? 500 एडी में, ठीक, याद रखना। तो 500 एडी ज़्यादा प्राचीन तो होगा ही नहीं है ना, तो ये वाला जो कथन था ये गलत था। तीन कथन यहाँ बिल्कुल ठीक हैं, एक दो और तीन। तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन बी। जैनिज़्म और बुद्धिज़्म से जो क्वेश्चन यूजीसी पूछता है उसमें ये क्वेश्चन अभी यूजीसी वैसे ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछता है, इनको भी वह फैक्ट बेस्ड बना रहा है। तो सूची एक और सूची दो को यहाँ पर हमने मिलाना था। सूची एक में जितने भी तीर्थंकर्स हैं और उनके एक चिन्ह हुआ करते थे, जिस चिन्ह के साथ वह अपने आप को रिप्रेजेंट करते थे, ठीक है। जैसे आदिनाथ का सांड था, बैल जिसको हम कहते हैं, मल्लीनाथ का घड़ा था, कलश। चौबीस के चौबीस तीर्थंकरों के अपने अलग अलग चिन्ह हुआ करते थे। उनको एक बार लिख लो, दो तीन बार आप पढ़ोगे तो वो याद हो जाएंगे। क्या पता कहीं यूजीसी किसी फैक्ट में ऐसा पूछ ले, चिन्ह किसी और का हो, नाम किसी और का हो, तो वो गलत हो जाएगा फिर, है ना। तो उसको आप अगर ऐसे क्वेश्चन यूजीसी पूछता है तो फैक्ट बेस्ड बना सकता है। अभी वो डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, फैक्ट बेस्ड बनाएगा, तो फैक्ट में वो फैक्ट गलत भी करेंगे, ठीक है। तो हम उनको एक बार पढ़ लें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मिलाइए कि आदिनाथ का जो चिन्ह था वो कौन सा था? आदिनाथ का था सांड, ठीक है, जिसको हम बैल भी कहते हैं। मल्लीनाथ का था घड़ा, मल्लीनाथ का था घड़ा, और यहाँ पर घड़ा तो है ही नहीं है, मल्लीनाथ का घड़ा था तो घड़ा यहाँ पर दे ही नहीं रखा उन्होंने, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पर ना मिस प्रिंट है, यहाँ पर घड़ा है, ठीक है, याद रखना। मल्लीनाथ का घड़ा था। और महावीर स्वामी का शेर है, ठीक है, पार्श्वनाथ का सर्प है, ठीक। तो यहाँ पर बिल्कुल सीधे मिलाए हुए थे, एक दो तीन और चार, तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन बी, ठीक है। जैसे अजितनाथ का हाथी है, नेमीनाथ का शंख है, नामीनाथ का नीलकमल था, ठीक है। इन सभी के आपने याद रखने हैं। टोटल चौबीस तीर्थंकर थे, उनके पहचान चिन्ह जो थे वो अलग-अलग थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जितने भी हमारे पूरा स्थल हैं, जैसे पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, पूरा पाषाण काल, वहीं पर हम हड़प्पा सभ्यता की जब बात करते हैं तो वहाँ से हमें लोगों के दफनाए जाने के बारे में पता चलता है कि वह लोगों को किस तरीके से दफनाते थे, उनका क्या तरीका था। थोड़ी बहुत एविडेंसेस हमें वहाँ से मिलती हैं, तो उसी के आधार पर हम उन जैसे जैसे हमें एक्सकावेशन से चीज़ें मिली हैं उन्हीं के आधार पर हमने उनको एवेल्युएट करते हैं कि वो किस तरीके से लोग जब मरते थे उनको किस तरीके से दफनाते थे या उनका संस्कार करते थे, जो भी उनकी प्रथाएं थी उनको हम जब पढ़ रहे होते हैं तो थोड़ा सा दिमाग में ज़रूर रखिएगा। जैसे ताबूत शवाधान, ठीक है, ताबूत मतलब एक प्रकार का ताबूत बनाया जाता था, उस ताबूत में उस इंसान को डाल करके दफना दिया जाता था, जैसे आजकल भी जैसे क्रिश्चियन लोग करते हैं, ठीक है। तो जो ताबूत शवाधान था ये हड़प्पा निवासियों की विशेषता थी, ठीक है। तो मिलाओ इसको। और विस्तारित शवाधान, विस्तारित मतलब बहुत बड़ा शवाधान बनाया जाता था जिसके ऑलराउंड काफ़ी चीज़ें इकट्ठी की जाती थी। तो ये ऐसा जो हमें साक्ष्य मिलते हैं ये मिलते हैं हमें सोनौली से, ठीक है। और संयुक्त शवाधान का मतलब यह हुआ कि जिसके साथ एक के साथ कुछ और लोग भी, जैसे दो मान लो फीमेल और मेल दोनों की डेथ होगी तो दोनों को इकट्ठे दफना देते थे। तो ऐसे साक्ष्य हमें मिलते हैं लोथल से। लोथल जो है गुजरात में पड़ता है, ठीक है। और कलश शवाधान, बंदे को एक कलश नुमा आकृति में डाल करके, ठीक है, उसको वहाँ दफनाया जाता था। तो ऐसे हमें साक्ष्य मिलते हैं मोहनजोदड़ो से। तो अब इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगा के देखो, सबसे पहले ए का आएगा एक, बी का चार, सी का दो और डी का तीन। तो आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन सी, ठीक है, C is the answer of this question. उस स्थल की पहचान कीजिए जहाँ घोड़ा होने के प्रमाण नहीं मिलते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता में वैसे घोड़े का प्रयोग तो वो करते नहीं थे, लेकिन कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ से हमें घोड़े के साक्ष्य मिलते हैं, जैसे घोड़े की हड्डियाँ मिली हैं, है ना, कंकाल ही मिलेंगे, जीवित घोड़ा थोड़ी ना मिलने वाला है। तो जैसे कुछ स्थल है, काफ़ी प्राचीन स्थल थे, जैसे गलियाई है, हमें इनका समयकाल भी यहाँ पर लिखा है, ठीक है, अठारह सौ पचानवे से लेकर सोलह सौ पचानवे बीसी के बीच में, ठीक है। बुर्जहोम सत्रह सौ बीसी में था, ठीक है। पिराक लगभग माना जाता है कि तेरह सौ ईस्वी पूर्व पिराक का समयकाल हमें पता लगा है। और इनाम गांव जिसका समयकाल लगभग चौदह सौ बीसी के आसपास हम एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। जून 2019 में जो क्वेश्चन यूजीसी ने पूछा था, तो वो आसान क्वेश्चन था। देखो गलियाई जो है, यहाँ से भी हमें कुछ ऐसे एविडेंसेस मिले हैं जहाँ से घोड़ा वह वहाँ पर यूज़ करते थे, और पिराक और इनाम गांव से भी हमें घोड़े के साक्ष्य मिले हैं। बुर्जहोम एक ऐसी जगह है जहाँ से हमें घोड़े के साक्ष्य नहीं मिलते हैं, ठीक है। बुर्जहोम का शाब्दिक अर्थ होता है बुर्ज वृक्ष का स्थान, जहाँ पर बुर्ज नाम के वृक्ष हुआ करते थे, उन्हीं के आधार पर इस स्थान का नाम पड़ा था। डी टेरावा पीटरसन ने 1935 में इसकी खोज की थी, ठीक है, याद रखना। डी टेरावा पीटरसन ने 1935 ईस्वी में इसकी खोज की थी, ठीक है। यहाँ से गड्ढा घर मालिक के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य भी हमें मिलता है। जैसे मालिक की डेथ होती थी, साथ साथ उसका जो पालतू कुत्ता था उसको भी वहाँ पर दफना दिया जाता था, ठीक। हड्डी के औजार छोटे छोटे, ठीक है, वो सारी चीज़ें, गेहूं जो फसल के प्रमाण मिले, जैसे गेहूं की तीन, जौ की दो फसलों के प्रमाण हमें यहाँ से मिलते हैं, ठीक। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी।
धर्मशास्त्र रचनाओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? तो नहीं को तो वैसे अंडरलाइन कर लिया करो क्योंकि यहाँ से गलती ना हो, ठीक है। देखो जो धर्मशास्त्र है उसकी रचनाएं हैं जितनी ना, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें इसमें शामिल नहीं है। जैसे, जैसे मान लो धर्मशास्त्र के अंतर्गत धर्मसूत्र आते हैं, स्मृतियाँ आती हैं, टीकाएँ आती हैं, ठीक है। जितनी भी टीकाएँ लिखी गई हैं किसी भी ग्रंथ के ऊपर सभी धर्मशास्त्र के अंतर्गत आती हैं। और इसमें जो धर्मसूत्र हैं, धर्मसूत्र जितने भी हैं वो सबसे ज़्यादा प्राचीन कौन सा है, तो गौतम धर्मसूत्र ऐसा माना जाता है कि सबसे ज़्यादा प्राचीन है। और वर्ण व्यवस्था का स्पष्ट वर्णन भी हमें इन्हीं सूत्रों से ही प्राप्त होता है। इनमें से चार वर्णों और सामाजिक जीवन के मानदंडों का संदर्भ मिलता है, यस ये तो बिल्कुल ठीक है। और इनमें से विभिन्न जातियों का संदर्भ नहीं है। देखो जो वर्ण व्यवस्था है वही तो इसमें शामिल की गई थी, ठीक है। तो जातियों को अलग-अलग कर दिया था इसी में, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पर गलत है। इनमें देश धर्म और कुल धर्म का संदर्भ होता है, यस ये भी बिल्कुल ठीक है। इनमें जोर दिया जाता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपने वर्ण के धर्म का पालन करे, यस ये भी बिल्कुल ठीक था। केवल यहाँ पर बी स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए कहा गया है और दूसरा उसका कारण आर, ठीक है। अभिकथन ये कहता है कि अब इस संबंध में काफ़ी कम संदेह है कि सिंधु घाटी सभ्यता के कतिपय पहलू द्वितीय और प्रथम सहस्त्राब्दी की संस्कृतियों से मिलते हैं। तो यह बिल्कुल कथन ठीक है, सही है। और सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक संस्कृति के बीच प्रारंभिक हैती सभ्यता के अस्तित्व को अब नहीं माना जाता है, तो ये भी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। देखो दोनों कथन बिल्कुल ठीक हैं। अब हम ये देखें कि ये व्याख्या भी करता है या फिर नहीं करता है। तो दोनों को आप जब पढ़ते हैं तो डायरेक्टली हमें पता लगता है कि दोनों का आपस में कोई रिलेशन तो बनता ही नहीं है, ठीक है। तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन बी, ठीक है। ये व्याख्या नहीं करता है इसकी। बुक्स और राइटर्स के ऊपर क्वेश्चन प्राय पूछे ही जाते हैं। मैं हमेशा ही कहता हूँ कि यूजीसी का ये फेवरेट सेक्शन है, तीन से चार क्वेश्चन तो यूजीसी पूछ ही लेता है। तो हमने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने जितने भी 2016 तक के उसमें जितने भी बुक्स और राइटर्स के ऊपर क्वेश्चन आए थे उनको सेपरेट करके एक वीडियो बनाया था। उसका अलग से पीडीएफ भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा, आप एक बार उसको ज़रूर देखिए, उसकी प्रैक्टिस कीजिए। काफ़ी क्वेश्चंस हैं उसमें आपको मिल जाएंगे। यूजीसी क्या करता है कि कुछ ना कुछ ऐसी बुक्स होती हैं जो रिपीट होती हैं, जिसमें मान लो चार ऑप्शन हैं यहाँ पर, एक ऑप्शन के बारे में आपको पता लग गया, सभी तो याद नहीं रहते, किसी को भी नहीं याद होते। अभी जो यूजीसी क्वेश्चन पूछ रहा है वो नई नई बुक्स पूछ रहा है, नई नई जो बिल्कुल लेटेस्ट है। आप एक बार लेटेस्ट जो 2016 से लेकर 2023 तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं ना, उनको एक बार यदि उनकी बुक्स और राइटर्स को एक बार देख लें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन के रिपीट होने के साथ साथ उनके फैक्ट रिपीट हो रहे हैं, तो वहाँ से प्रोबेबिलिटी है कि ज़्यादा क्वेश्चन आने की संभावना हो सकती है। यहाँ पर बुक्स हैं और उनके जो लेखक हैं यहाँ पर देखो, उनको मिला के देखो।
जो काव्यादर्श है ये दंडी की रचना थी, ठीक है। जो काव्यादर्श है ये दंडी की रचना थी, दंडी ने इसको लिखा था। अष्ट अध्यायी ये पाणिनि की रचना है, बहुत बार ये तो सबको पता होगा, अष्ट अध्यायी पाणिनि की रचना है। और महाभाष्य, महाभाष्य लिखा था, महाभाष्य किसने लिखा था, ठीक है, महाभाष्य भी पतंजलि ने लिखा था, ठीक, याद रखिएगा, महाभाष्य पतंजलि ने लिखा था। और तंत्रलोक के जो लेखक हैं वो है अभिनव गुप्त, ठीक। तो आप इसको जब मिलाते हो थोड़ा याद भी रखा करो, थोड़ा लिख लिया करो, बार बार लिखने से, प्रैक्टिस करने से आपको ये क्वेश्चंस आएंगे। तो ए का चार है और बी का जो है वो तीन है, सी का दो और डी का एक, तो ये है ऑप्शन बी में, ठीक है, B is answer of this question. Bagor site के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पर बिल्कुल हमने जो गलत कथन है वही ढूंढना है, ठीक है। यह राजस्थान में स्थित है, बिल्कुल ये सही है कि यह राजस्थान के भीलवाड़ा ज़िले में स्थित है, उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ सत्तर के बीच में, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी एट से लेकर सेवेंटी के बीच में वी एन मिश्र ने इसका उत्खनन करवाया था, वी एन मिश्र ने, याद रखिएगा, इनके जो उत्खनन करता है उनका नाम भी आप याद रखना, वी एन मिश्रा ने इसका उत्खनन करवाया था, ठीक, याद रखिएगा। इसके विशुद्ध महापाषाण प्रागभाण चरण के होने के संबंध के बारे में हमारे पास तिरपन सौ पैंसठ और सैंतीस सौ पचहत्तर बीसी की अवधि की कार्बन तिथियां प्राप्त होती हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसके प्रारंभ से ही कृषि संबंधी चिन्ह पाए गए हैं, नहीं, ये गलत है, यहाँ से हमें ऐसा कोई भी एविडेंस नहीं मिला है। तो यहाँ से यह भी हमें पता चलता है कि पाँच हज़ार बीसी से पहले कुछ ऐसे पालतू पशु थे जिनके हमें अवशेष मिले हैं, जिसमें जम्बू, बैल, भेड़, बकरी, सूअर, ठीक है, ये सभी आते हैं। तो ये भी कथन बिल्कुल ठीक था। यहाँ पर जो गलत कथन है वो है ऑप्शन सी। ये क्वेश्चन थोड़ा सा आसान था। निम्नलिखित में से किसने रेडियो कार्बन काल निर्धारण तकनीक लागू की थी? Radio carbon dating technique are applied to which of the following? Option थे हमारे पास पुरालेख विद्या, पुरातात्विक विभाग, पांडुलिपि, पुरालेख सामग्री। देखो पुरातात्विक विभाग है, उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया था उन्नीस सौ तैंतालीस में, नाइनटीन फोर्टी थ्री में। किसने किया था? एक रसायन शास्त्री थे विलियर्ड लिब्बी, याद रखना उनका नाम। तो इन्होंने इस पद्धति को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक। कार्बन फोर्टीन के नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, आर्कोलॉजी। अब ये क्वेश्चन जो है ना, मैंने पहले ही आपको कहा है कि मैप की डिमांड करता है। मैप पे आप जब इन क्वेश्चंस को आप पढ़ोगे, देखोगे, फिर आप इनको आसानी से कर पाते हैं, ठीक है। कोई मुश्किल नहीं है ये क्वेश्चन। थोड़ा सा आप इनकी भौगोलिक सीमा को एक बार लोकेट करके मैप पर देख लो तो ईजिली याद हो जाएंगे, तो आपके दिमाग में बिल्कुल छप जाएगा ये, ठीक है। जैसे अवंती है, अवंती मध्य भारत के मालवा क्षेत्र में पड़ने वाली जगह थी, ठीक है।
अवंती मध्य भारत जो सेंट्रल इंडिया है उसके मालवा क्षेत्र में पड़ने वाली जो जगह थी, ये राज्य हुआ करता था। तो गंधार, गंधार को गंधार नरेश महाभारत में भी सुना होगा आपने, शकुनी, ठीक है। वो कौन सा एरिया था? पेशावर, रावलपिंडी, कश्मीर घाटी के आसपास पड़ने वाला जितना भी एरिया था वो गंधार एरिया ही था। और चेदी, चेदी नरेश जिसका वध किया था, किसने किया था? महाभारत में कृष्ण जी ने किया था। कौन थे वो? शिशुपाल, ठीक है। मध्य भारत के बुंदेलखंड का पूर्वी भाग, ठीक है, ये उसका एरिया चेदी गणराज्य का होता था। और वज्जी जो था ये नेपाल की पहाड़ियों तक जो गंगा का उत्तरी भाग था उसमें एग्जिस्ट करता था, ठीक। तो सीधे मिलाए हुए थे। तो देखो इसका आंसर क्या था, ए होना चाहिए फिर, है ना, एक दो तीन और चार, तो ए ही है इसका आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। निम्नलिखित में से किस हड़प्पीय स्थल से ऊंट की अस्थियां मिली हैं? ऊंट के हमें अवशेष मिले हैं यहाँ पर, कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल, मोहनजोदड़ो, ठीक है। ये हमें मिले थे कालीबंगा से, ठीक। जब उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में इसकी खोज कर रहे थे, कर रहे कौन कर रहे थे? अमलानंद घोष, ठीक है। अमलानंद घोष जब इसकी खोज कर रहे थे तो उन्होंने यहाँ से ऊँट की हड्डियों के अवशेष पाए थे, ठीक है। तो याद रखिएगा अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ इक्यावन में। तो यहाँ से बहुत सारी और भी चीज़ें मिली हैं, आपको याद रखना होगा कि कालीबंगा राजस्थान में पड़ने वाली एक जगह है, गंगानगर ज़िले में स्थित है ये, ठीक है। यहाँ से हमें जो भी जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं कि यहाँ पर खेत जोत कर लोग खेती करते थे, ऐसे साक्ष्य हमें प्राप्त हुए हैं। ऊँट की हड्डियाँ यहाँ से हमें मिली हैं। अग्निकुंड मिला है यहाँ पर। और अंत्येष्टि जब हम करते हैं ना, संस्कार करते हैं, उसकी तीन विधियाँ होती हैं। तीन विधियों में आते हैं, जैसे पूर्ण समाधिकरण होता है, पूरी तरह से उसकी समाधि बना दी जाती है। दूसरा होता है उसका आंशिक समाधिकरण, और तीसरा होता है दाह संस्कार करना। मतलब तीनों के साक्ष्य हमें यहाँ से मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ से जो लोग हैं वो कच्ची ईंटों के मकान बना के रहते थे, ऐसे भी हमें यहाँ से साक्ष्य मिलते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए, ठीक। चलिए, ऋग्वेद में नदी सूक्ति सूक्त में किन दो नदियों के बीच वैदिक नदी सरस्वती की स्थिति का बोध होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूजीसी ये क्वेश्चन रिपीट कर सकता है, ऐसे फैक्ट रिपीट कर सकता है। ऋग्वेद की नदी सूक्त में दो नदियों के बीच जो जगह है, वैदिक नदी जो सरस्वती वहाँ से निकलती थी, उसका हमें बोध होता है कि सरस्वती नदी यहाँ से निकलती होगी। ऐसी कौन सी जगह है? गंगा और जमुना, जमुना और शतुद्री, शतुद्री मतलब सतलुज नदी, ठीक है, शतुद्री और आस्कनी, आस्कनी और वितस्ता, इनमें से ऐसी कौन सी जगह है दोनों नदियों के बीच की जगह है जिसको हम दोआब भी कहते हैं? तो ये है ऑप्शन बी, गंगा और शतुद्री जो थी इसके बीच में एक नदी निकलती थी, माना जाता है कि उस नदी को सरस्वती नदी के नाम से जानते थे। लेकिन आधुनिक घग्गर नदी जो है माना जाता है कि घग्गर नदी वही नदी थी जो उस समय वैदिक समय में सरस्वती नदी हुआ करती थी। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। याज्ञवल्क्य ऋषि और मैत्री का दार्शनिक संवाद आपको किस उपनिषद में मिलता है? यूपीएससी में भी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है और यूजीसी भी बार बार इस क्वेश्चन को कई बार स्टेटमेंट बेस्ड बना रही है, कई बार डायरेक्टली पूछ रही है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ऑप्शन थे हमारे पास बृहदारण्यक उपनिषद, श्वेताश्वतर उपनिषद, कौशिकी या फिर छांदोग्य। देखिए दो उपनिषद ऐसे हैं, बृहदारण्यक उपनिषद और श्वेताश्वतर उपनिषद, ये दोनों के दोनों यजुर्वेद के उपनिषद हैं। याद रखिएगा यजुर्वेद के दोनों उपनिषद हैं। यजुर्वेद के बाकी के उपनिषद में आते हैं जैसे कठो उपनिषद है, ईशो उपनिषद है, श्वेताश्वतर उपनिषद है और बृहदारण्यक उपनिषद है। ये चार उपनिषद ऐसे हैं जो यजुर्वेद से संबंधित हैं। याज्ञवल्क्य और गार्गी का जो संवाद है वो आपको बृहदारण्यक उपनिषद में मिलेगा। तो A is the answer of this question. Is it clear? आगे चलते हैं। देखिए जो कौशिकी उपनिषद है ये यजुर्वेद का नहीं, ये ऋग्वेद का उपनिषद है। कौशिकी उपनिषद ऋग्वेद का उपनिषद है, ठीक है। और वहीं हम छांदोग्य उपनिषद की बात करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार लिखा आता है कि सबसे प्राचीन कौन सा उपनिषद है, तो छांदोग्य उपनिषद ही सबसे प्राचीन उपनिषद माना जाता है। Is it clear? और एक चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है कि भगवान कृष्ण जी का वर्णन सबसे पहले, देवकी पुत्र कृष्ण का सबसे पहले जो उल्लेख आपको मिलता है वो छांदोग्य उपनिषद में ही मिलता है, ठीक है। अब आपको ये भी याद रखना है कि छांदोग्य उपनिषद कौन से वेद का उपनिषद है, यह है सामवेद का, ठीक है। याद रखना सामवेद का ये उपनिषद है और कौशिकी ऋग्वेद का उपनिषद है। A is the answer of this question. Is it clear? कथन ये कहता है कि गौतम बुद्ध पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। बिल्कुल, जो महात्मा बुद्ध थे वो पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, लेकिन वो आत्मा की एग्जिस्टेंस पर विश्वास नहीं करते थे, ठीक है। वो आत्मा को नहीं मानते थे। पुनर्जन्म मानते थे कि पुनर्जन्म होता है, लेकिन वो आत्मा को नहीं मानते थे, ठीक है। आर भी यहाँ पर बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये इसकी व्याख्या नहीं करता है, ठीक है, ये इसका स्पष्टीकरण नहीं करता है। तो आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रागैतिहासिक स्थल बड़े परिमाण में लघु पाषाण उपकरणों के उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो ऐसा कौन सा स्थल है जहाँ से लघु पाषाण उपकरण हमें मिलते हैं? आदमगढ़, बाघौर, नालगोंडा या फिर संगन कुल्लू। देखो आदमगढ़ से हमें ऐसे भी कोई लघु पाषाण उपकरण नहीं मिलते हैं, नालगोंडा से भी नहीं मिलते हैं और संगन कुल्लू से भी हमें नहीं मिलते हैं। बघौर एक ऐसा प्रागैतिहासिक काल का एक ऐसा स्थल है जहाँ से हमें लघु पाषाण उपकरणों के उत्पादन के साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। तो ये राजस्थान में पड़ने वाली एक जगह है और राजस्थान के पूर्वी भीलवाड़ा जनपद में स्थित है ये। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएं ताम्र निधि स्थल से ज्ञात होती हैं? जुलाई 2018 में ये क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया था कि ताम्र निधि स्थल से ज्ञात होने वाली वस्तुएं कौन-कौन सी हैं? मानव रूपी आकृतियाँ, एंटनी छुरिका, मत्स्य भाला या फिर चपटे पुरा कुठार। देखो ये सभी की सभी जो चीज़ें हैं जो हमें ताम्र निधि स्थल से प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन डी। निम्नलिखित किस पुरास्थल से हड़प्पा संस्कृति के लोगों की जल संसाधन व्यवस्था के जागरूक तकनीक के कौशल के बारे में जानकारी हमें मिलती है? Dholavira, Mohenjodaro, Harappa, Kalibangan. Very very important question था। हमारा मकसद है आप लोगों को सक्सेस बनाना। हमारा मेन मकसद यही है कि आप लोगों को सक्सेस मिले, आपका नेट हो, आपका जेआरएफ हो, तो हम आपको केवल वही चीज़ें समझाते हैं, वही कंटेंट आपके लिए लेकर आते हैं जो आपके एग्ज़ाम रेलेवेंट है। एक्स्ट्रा कुछ भी हमारी क्लासेस में नहीं होता है। हमारा मेन पर्पस होता है कि आपका फोकस रहे एग्ज़ाम के ऊपर, फोकस रहे आपका अपने कंटेंट के ऊपर, ताकि आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी बिल्कुल स्मूथली करते जाओ। यहाँ पर यूजीसी ने एक क्वेश्चन पूछा था, ऐसा कौन से स्थल है जहाँ से जल संसाधन व्यवस्था के बारे में जानकारी हमें मिलती है? देखो धौलावीरा, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा या कालीबंगा, सभी जगहें इंपॉर्टेंट है, एक एक जगह को ध्यान से पढ़िएगा। देखो धौलावीरा और मोहनजोदड़ो दो ऐसे हड़प्पा स्थल हैं जहाँ से हमें जल संसाधन के जो उनकी व्यवस्था थी उसकी जागरूक तकनीक के बारे में हमें पता चलता है। धौलावीरा गुजरात के कच्छ ज़िले में पड़ता है, याद रखिए धौलावीरा गुजरात के कच्छ ज़िले में पड़ता है। वहीं मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है। और धौलावीरा की खोज जगपत जोशी ने की थी 1967 और 68 में, ठीक है, 67, 1967 और 68 में, ठीक है, याद रखना, कई बार मिलान के लिए आ जाए तो आपका गलत तो होना नहीं चाहिए, ठीक है। और लेकिन इसकी खोज की थी वहाँ पर जगपत जोशी जी ने, उन्होंने यही बताया था कि यहाँ पर ऐसा धौलावीरा नामक जगह है, ठीक है। लेकिन इसकी विस्तृत खोज किसने की थी? आगे चलकर 1990 और इक्यानवे के दशक में, जब 1990 और 91 में इसकी खोज की थी आर एस बिष्ट ने, ठीक, याद रखना, रविंदर सिंह बिष्ट ने इसकी खोज की थी। आगे उसके ऊपर और एक्सकावेशंस की थी और उन्होंने वहाँ से लगभग 16 अलग-अलग प्रकार के जलाशय प्राप्त किए थे। उन्होंने कहा था यहाँ पर लोग जल को इकट्ठा करते हैं, उसके बाद उसकी खेती करते हैं, ठीक। मोहनजोदड़ो से हमें एक विशाल स्नानागार के बारे में पता लगता है। वहाँ ऐसा एक तालाब बना रखा था जिसमें लोग स्नान करते थे, ठीक है। और जब उसकी एक्सकावेशन की गई, जब उसके बारे में और जानकारी एकत्रित की गई, तो वहाँ से यह भी पता चला कि लगभग 700 के आसपास कुएं उन्होंने बना रखे थे। वो कुएं किसके लिए थे? खेती करने के लिए, ठीक है। कुएं के पानी का वह घरों में इस्तेमाल करते थे, खेती के लिए भी करते थे, ठीक है। तो ये मान सकते हैं कि ये दो ऐसी जगहें हैं जहाँ से जल प्रबंधन बहुत बढ़िया था उनका, बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने अपने जल को स्टोर करना सीखा हुआ था, उनकी टेक्निक बड़ी अच्छी थी। ठीक, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, केवल एक और दो। ठीक है, ऋग्वेद में कौन से जनों का उल्लेख हमें मिलता है? यदु, पुरु, चेदी, मत्स्य। ऋग्वेद में हमें इन सभी जितने भी जन हैं सभी का उल्लेख मिलता है। तो ए, बी, सी और डी, यानी कि एक, दो, तीन और चार, सभी इसका आंसर था। तो आंसर था ऑप्शन डी। 2018 जुलाई में ये क्वेश्चन पूछ लिया था कि वैदिक युग में राजा के पश्चात महत्वपूर्ण अधिकारी कौन था? पुरोहित एक ऐसी शख्सियत थी उस समय जब राजा नहीं रहता था तो राजा के बाद जो दूसरा उसका प्रशासन को संभालने वाला जो अधिकारी होता था वो पुरोहित होता था। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर जो गलत कथन है वो हमने देखना था। उपनिषदकालीन राजा हैं का कौन सा राज्य था? ठीक है, यहाँ पर राजा नहीं है, राज्य कौन सा था? अजातशत्रु मगध के नहीं, ये गलत है, पहला ही गलत है। अजातशत्रु जो थे ये काशी के राजा थे। ठीक है, याद रखना इनका। पंजाब के एरिया में पड़ने वाला ये एरिया था कैकई, और इसके जो शासक थे वो थे अश्वपति। ठीक है, और विदेह के जो राजा थे, विदेह ये जनक थे। विदेह एक ऐसी जगह थी जहाँ पर याज्ञवल्क्य और महर्षि गार्गी जैसे पंडित और वहाँ पर नारियाँ शास्त्रार्थ भी करती थी। ठीक है, तो ये वाला भी ठीक है। और प्रवाहन जैबली ये पंचाल शासक थे। ठीक है, पंचाल शासक थे प्रवाहन जैबली। और ये जो पंचाल राज्य है ये पड़ता था गंगा और जमुना के दोआब के बीच में। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर था ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदायों के मध्य मुख्य विवाद निम्न पर जोर देने के कारण था। ऑप्शन है हमारे पास अनुशासन और कठोर जीवन, अहिंसा, पवित्र जीवन या फिर सत्य। देखो जैन धर्म इन दोनों संप्रदायों के ऊपर टिका हुआ है। महावीर स्वामी के जाने के बाद जैन धर्म दो हिस्सों में बंट गया था, एक श्वेतांबर थे और दूसरे दिगंबर संप्रदाय के लोग थे। जो दिगंबर संप्रदाय के लोग थे उनके आचार्य थे भद्रबाहु, और उनका मत था कि अपने जीवन में अगर हम कुछ भगवान को पाना चाहते हैं तो हमें कठोर जीवन और कठोर अनुशासन का पालन करना चाहिए। वहीं जो श्वेतांबर संप्रदाय के लोग थे, जो सफ़ेद कपड़े पहनते थे, वो उसके साथ सहमत नहीं थे। दिगंबर संप्रदाय के लोग मोस्टली नग्न ही रहते थे, वह बहुत कम वस्त्र धारण करते थे। तो मेन इनके आपस में जो डिस्प्यूट का कारण था वो था अनुशासन और कठोर जीवन। ठीक है, अहिंसा पर वो भी बल देते थे, पवित्र जीवन जीने के ऊपर वो भी कहते थे, और सत्य बोलना वो उनका भी मत था। ठीक है, जुलाई 2018 में ये क्वेश्चन पूछ लिया था यूजीसी ने, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन ए।
चलिए, निम्न संस्कारों में से कौन बच्चे के जन्म के पूर्व संपादित किए जाते थे? Which of the following rules were perform before the birth of the child. बच्चे के जन्म से पहले ही जो संस्कार किए जाते हैं उनमें से कौन से थे? गर्भधान। देखो गर्भधान तो बिल्कुल बच्चे के जन्म जैसे ही गर्भधान होता है वहाँ से ही संस्कार उसके शुरू हो जाते हैं, ये तो था, ठीक है। पुंवसन, पुंवसन एक ऐसा संस्कार है जो गर्भ धारण करने के तीसरे महीने में किया जाता है, ठीक है, थर्ड मंथ में किया जाता है। और सीमांतोन्नयन ये गर्भ धारण करने के सातवें महीने में किया जाता है, ठीक है, सेवन्थ मंथ में किया जाता है। सहधर्मचारिणी संयोग ये जन्म के बाद किया जाता है, जन्म के बाद किया जाता है, तो ये इसका आंसर नहीं था। एक दो तीन, ये तीन आंसर थे, तो आंसर था इसका option C, C is the answer of this question. चलिए, सूची एक को सूची दो के साथ मिलाना था। जैन शब्दावलियां हैं और उनके अर्थ क्या क्या हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूजीसी इसके ऊपर फिर से क्वेश्चन बना सकता है। जितनी भी जैन शब्दावलियाँ, बुद्धिज़्म की शब्दावलियाँ, आजीवक संप्रदाय की शब्दावलियाँ हैं, इनको एक बार ज़रूर आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ज़्यादा नहीं है, मुश्किल भी नहीं होगी, ठीक है। इनके ऊपर यदि दो तीन आपको याद रहेगी तो आप एलिमिनेट करके आंसर तक पहुंच जाओगे। दिगंबर मंदिर के जो प्रबंधक होते हैं उनको भद्रक कहा जाता है, ठीक है। जब दिगंबर जैन मुनि को दीक्षा संस्कार दिया जाता है ना, उसकी जो आरंभिक अवस्था होती है उसको शुल्क कहते हैं, ठीक है। और श्रावक, श्रावक जो जैन उपासक होते हैं उनको श्रावक कहते हैं, ये तो याद रखना आप, ये तो इम्पोर्टेंट है। और यति श्वेतांबर भिक्षु जो धर्म दिनचर्याओं का अच्छी तरह से पालन करते हैं उनको यति कहा जाता है। तो इसका आंसर मिलाइए क्या होगा, ए का दो, बी का चार, सी का एक, डी का तीन, तो ये है ऑप्शन ए में, ठीक है। A is the answer of this question. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, कौन सा गलत है, ये हमने देखना। Which one of the which one of following is not correct, ठीक है। चलिए, व्यापार हड़प्पा की अर्थव्यवस्था का एक मुख्य भाग था। Trade was the staple of Harappan economy. देखो भी, हड़प्पन सभ्यता के जो लोग थे उनकी जो मेन इकोनॉमी थी वह व्यापार पर ही टिकी हुई थी, ठीक है। तो ये तो उसका एक कथन बिल्कुल सही है। हमने यहाँ पर जो गलत कथन है वो देखना है। हड़प्पीय लोग अंतर्देशीय और समुद्रिक दोनों व्यापार करते हैं। बहुत सारी हमें हड़प्पा की ऐसी साइट्स मिली हैं जहाँ पर हमें डॉक यार्ड और वहाँ की सिक्के मुद्राएं मिली हैं जो दूसरे देशों के साथ व्यापार में ही इस्तेमाल की जाती थी। तो अगर हमें डॉक यार्ड बंदरगाहें मिली हैं, इसका मतलब तो सीधा सीधा यह हो गया ना कि उनका दूसरे देशों के साथ भी व्यापारिक संबंध था, तो बी इज़ आल्सो करेक्ट. उनका नील नदी घाटी सभ्यता के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था।
ये बिल्कुल सत्य है कि उनका नील नदी घाटी सभ्यता के साथ भी उनका घनिष्ठ संबंध था, लेकिन ये पूर्ण सत्य नहीं है। यहाँ पर यदि हम कह दें कि केवल उनका नील नदी घाटी सभ्यता के साथ ही संबंध था तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। उनका इसके अलावा अन्य कई और देश भी थे जिनके साथ उनका व्यापारिक घनिष्ठ संबंध था, तो सी इज़ इनकरेक्ट यहाँ पर, ठीक है। उत्खननों से कांसे की पक्की मिट्टी की बैलगाड़ी के नमूने तथा साथ ही नाव की चित्रण से भी युक्त मोहरें प्राप्त हुई हैं। This is also correct. तो C is the answer of this question. थोड़ा सा समझ कर करने वाला ये क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न वक्तव्यों पर हमने विचार करना है, ठीक है। कथन ये कहता है कि सिंधु तथा हिंदू कुश के मध्य पड़ने वाले भूभाग को सांस्कृतिक दृष्टि से लगभग पूरे हिंदू काल में भारत का हिस्सा कहा जाता था। बिल्कुल कहा जा सकता है, सही बात है। ऋग्वेद में कुंभा, क्रुमु और गोमल नदियों के उल्लेख से कोई संदेह नहीं रहता है कि इंडो आर्यन का अफगानिस्तान के साथ गहरा संबंध भी था। यस, ये भी बिल्कुल ठीक है और ये इसकी व्याख्या भी करता है। तो आंसर है इसका option A, A is the answer of this question. दर्शक जो पुराणों की वंशावली के अनुसार अजातशत्रु के बाद मगध के सिंहासन पर बैठा था, उसकी ऐतिहासिकता कहाँ से प्रमाणित होती है? ऑप्शन थे हमारे पास अर्थशास्त्र से, देवी चंद्रगुप्तम से, मुद्रा राक्षस से या फिर स्वप्न वासदत्ता से। सबसे पहले तो ये बुक्स जो हैं इनके राइटर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखो, अर्थशास्त्र की रचना की थी किसने की थी? कौटिल्य ने, याद रखिएगा, ये तो सबको पता है, बहुत बार रिपीट हो चुकी है। देवी चंद्रगुप्तम और मुद्रा राक्षस, ये दो ऐसी बुक्स हैं, इनके रचनाकार है विशाख दत्त, ठीक है, विशाख दत्त, ठीक है, ये याद रखना। और स्वप्न वासदत्ता, इसकी रचना की थी भास ने, भास थे इसके रचनाकार, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो दर्शक जिसका पुराणों की वंशावली के अनुसार, पुराणों में उसका जिक्र हमें मिलता है, उसकी वंशावली के अनुसार, उसकी वंशावली क्या थी कि बौद्ध ग्रंथ में हमें एक शासक मिलता है उदयन, उसके तीन पुत्र होते हैं, उनका उल्लेख हमें मिलता है। एक थे अनुरुद्ध, दूसरे थे मुंडक और नागदशक। जो नागदशक थे ये अंतिम शासक थे उनके। नागदशक को ही दर्शक के नाम से भी जाना जाता है। जो पुराणों में नागदशक को ही दर्शक कहा गया है। इसी का विवरण हमें जो महाकवि है भास, उसके जो प्रसिद्ध नाटक है स्वप्न वासदत्ता, उसमें मिलता है। आंसर था इसका ऑप्शन डी। देखो स्टोन एज के ऊपर क्वेश्चन अभी यूजीसी थोड़ा सा कम पूछ रहा है, लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं है कि हमने इनको नहीं पढ़ना है। तीनों कालखंड को पढ़ो अच्छे से, चाहे पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और न्यू लिथिक पीरियड जो था।
उसको अच्छे से थॉरली पढ़ो, उसकी इंपॉर्टेंट साइट्स को आप एक बार लोकेट करके देखो मैप के ऊपर, और जितनी वहाँ से इम्पोर्टेंट चीज़ें मिली हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। उनके समय काल के बारे में जितने भी राइटर्स ने उसके बारे में लिखा है आप उसको एक बार थॉरली ज़रूर पढ़ लो, ठीक है। जैसे यहाँ पर मध्य पाषाण काल की बात कर रहे हैं तो कुछ चीज़ें हैं वो हमें वहाँ से मिली हैं, तो आगे देखते हैं। सामान्यतः लघु पाषाणिक औजार वहाँ से पाए गए हैं, बिल्कुल मध्य पाषाण काल की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वहाँ से माइक्रोलिथिक औजार हमें मिलते हैं, ठीक है। तो एक तो बिल्कुल ठीक था। बघौर, बघौर जगह पड़ती है, बघौर कहाँ पड़ती है याद रखिए, बघौर एक राजस्थान में पड़ने वाली जगह है। लंगनाज, लंगनाज गुजरात में पड़ती है और भीमबेटका मध्य प्रदेश में पड़ती है, ठीक है, याद रखिए। महत्वपूर्ण कुछ स्थल हैं ये सभी के सभी, जैसे बघौर भी मध्य पाषाणिक स्थल है, लंगनाज भी है, भीमबेटका भी है, तो ये भी कथन बिल्कुल ठीक है। जंगली तथा पालतू पशुओं की हड्डियाँ पाई गई हैं, यस, इन सभी जगहों से हमें जंगली तथा पालतू पशुओं की हड्डियाँ पाई गई हैं, मिली हैं, बिल्कुल करेक्ट है। और इस काल के शैल चित्र उपलब्ध हैं, बिल्कुल बघौर के भी मिलते हैं, लंगनाज के और भीमबेटका की गुफाओं में से तो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है, तो ये भी ठीक था। सभी यहाँ पर जो स्टेटमेंट है बिल्कुल ठीक है, तो आंसर था इस प्रश्न का option A. Is it clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाणकालीन पुरातात्विक स्थल राख के टीलों के लिए नहीं जाना जाता है? उतनूर, पालवाए, कुपगल या फिर बुर्जहोम। देखो उतनूर में भी हमें मिलती हैं, पालवाए में भी मिलती हैं और कुपगल में भी हमें मिलती हैं। जो राख के टीलों के बारे में हमें जानकारी नहीं मिलती है वो मिलती है हमें बुर्जहोम से, ठीक है, बुर्जहोम से हमें राख के टीलों की जानकारी नहीं मिलती है। बुर्जहोम की खोज की गई थी 1935 में। किसने की थी? मैं बहुत बार आपको ये बता चुका हूँ, डी टेरा व पीटरसन ने की थी। डी टेरा व पीटरसन दो लोग थे, ठीक है, पीटरसन ने की थी, ठीक। और वहाँ से और भी चीज़ें मिली हैं, जैसे शवादान के जो उदाहरण हमें मिलते हैं वहाँ से मिलते हैं। लोग घरों में जब लोगों के लोग मोस्टली यहाँ पर बुर्जहोम के लोग जो थे ना वो नीचे गड्ढा करके रहते थे, धरती में गड्ढा कर लेते थे, उसमें अपना घर बनाते थे, उसमें रहते थे, ठीक है। और वहाँ से जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मिली याद रखना कि जब इंसान मर जाता था, उसकी मृत्यु हो जाती थी, तो उसके साथ साथ उसका जो पालतू कुत्ता वगैरह होता था ना, ख़ास तौर पर कुत्ते की हड्डियाँ मिली हमें, तो कुत्ते को वहाँ पर उसी के साथ दफना देते थे, ठीक है। तो ये प्रथा वहाँ पर चलती रहती थी, ठीक। और वहाँ से हमें कहीं भी किसी भी जगह पर राख के टीलों के अवशेष नहीं मिले हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी। ये क्वेश्चन दो तीन बार यूजीसी ने पहले भी पूछा है।
फिर से पूछ सकता है क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है, एज it is repeat तो होता नहीं है, है ना, लेकिन कुछ स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बन जाता है, हमें पता होना चाहिए। कुछ दर्शन शास्त्र हैं, उनके समर्थक कौन-कौन से थे जिन्होंने इसको लिखा था, ठीक है। जैसे योग, योग के योग तो इम्पोर्टेंट है, सबको पता है, योग पतंजलि की रचना है, ठीक है। और मीमांसा, मीमांसा कुमारिल की रचना है। और सांख्य दर्शन के जो मुनि हैं वो कपिल मुनि को कहा जाता है। और वैश्यिक ये कणाद ऋषि जो थे उनसे संबंधित है। तो आंसर इसका होना चाहिए ए का दो, बी का तीन, सी का एक या डी का चार। तो ये है ऑप्शन बी में, ठीक है, B is the answer of this question. थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए, ये आसान क्वेश्चन थे, ऐसे क्वेश्चन अब यूजीसी वैसे पूछता तो नहीं है लेकिन आ सकते हैं, ये प्रीवियसली पूछे गए हैं इसीलिए मैं आपको करवा रहा हूँ, है ना। अब ये क्वेश्चन देखो, ऐसा क्वेश्चन जब आ जाए तो उसको करना कैसे है, ठीक है। यहाँ पर पढ़ते हैं पहले कथन और कारण के जो क्वेश्चन अक्सर कंफ्यूज करते हैं। हड़प्पा सभ्यता का दक्षिण तुर्मेकिस्तान के साथ गहरा व्यापारिक संबंध था। तो बहुत सारी ऐसी एविडेंसेस हैं हमारे पास जहाँ से हमें पता लगता है कि हड़प्पा सभ्यता का दक्षिण तुर्कमेनिस्तान के साथ गहरा व्यापारिक संबंध बिल्कुल था। कथन ये तो बिल्कुल ठीक है। हड़प्पीय सामग्री अथवा हड़प्पा के प्रभाव से उत्पादित सामग्री किश, उर, निपुर आदि से प्राप्त हुई है, तो ये भी कथन बिल्कुल ठीक है, ठीक है। यहाँ पर दोनों कथन तो बिल्कुल ठीक है। अब हमारे पास क्वेश्चन आता है कि क्या ये इसकी व्याख्या भी करता है। मैं इसके दो तीन दो तरीके मोस्टली बताता हूँ आपको। अगर हमें ये पता लग गया कि क्या इसकी ये व्याख्या करता है तो इन दोनों के मध्य आप because या फिर क्योंकि लगा के फिर से पढ़ो तो आपको इसका जो अर्थ है वो स्पष्ट होने लग जाएगा। पढ़ के देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के दक्षिण तुर्कमेनिस्तान के साथ गहरा व्यापारिक संबंध था because हड़प्पीय सामग्री अथवा हड़प्पा के प्रभाव से उत्पादित सामग्री किश, उर, निपुर आदि प्राप्त हुई है। देखो यहाँ पर इसका आपस में कोई आधार बैठ नहीं रहा है, ठीक है, तो ये इसकी व्याख्या नहीं करता है। एक तो ये कारण हो गया इसका कि ये इसका व्याख्या नहीं करता। दूसरा कारण और होता है, जैसे मान लो कोई कथन एक कहता है, कथन एक का यदि कोई एक कारण है तो वो उसकी व्याख्या करेगा, या एक से ज़्यादा कारण है ना तो वो उसकी व्याख्या नहीं करेगा। यहाँ पर देखो उन्होंने जो कारण है, कारण एक नहीं है। यहाँ पर देखो हड़प्पीय सामग्री अथवा हड़प्पा से, हड़प्पा के प्रभाव से उत्पादित सामग्री, दोनों को उन्होंने मिलाया है। इसमें उन्होंने किश, उर, निपुर ये आदि से प्राप्त हुई, ये जगहें हैं जहाँ से इनको ये चीज़ें प्राप्त हुई हैं, ठीक है। लेकिन उत्खननों से हमें हड़प्पा सभ्यता के कई और चीज़ें मिली, जैसे बर्तन मिले हैं, मुद्राएं मिली हैं, मनके मिली हैं, पुरुष आकृतियाँ मिली हैं, खिलौना गाड़ी मिली है, और भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं ना। तो केवल यही तो हमें मिली नहीं है, यहाँ से तो मिली नहीं है, और, और स्थानों से हमें मिली है। तो ये इसका कारण नहीं हो सकता क्योंकि एक से ज़्यादा कारण है, इसलिए ये इसकी व्याख्या भी नहीं करेगा। Is it clear? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। महाजनपद काल और उनकी राजधानियाँ। पहले यूजीसी बार बार ये क्वेश्चन पूछता था, आप इसको याद जरूर कर लीजिए। सोलह महाजनपद, उनकी सोलह राजधानियाँ, दो तीन बार चार बार पढ़ोगे तो याद हो जाती हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे महाजनपद और इनकी यहाँ राजधानियाँ हैं। अस्मक की राजधानी थी पोतन, बार बार आती है, पोतली कहते हैं या फिर उसको पोतन कहते हैं। अस्मक की राजधानी थी पोतन। और अवंती की राजधानी थी महिष्मती, ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा रिपीट हुआ है। और चेदी की जो राजधानी थी वो थी सुप्तिमती। और कंबोज की राजधानी थी हाटक। तो आंसर क्या था? ए का दो, सॉरी ए का तीन, बी का दो, सी का चार, डी का एक। ये तो ऑप्शन ए में ही है। A is answer of this question. इस ग्रंथ से ये स्पष्ट हो जाता है कि वैदिक सभा और समिति दो भिन्न संस्थाएं थी, ऐतरेय ब्राह्मण, अथर्ववेद, शतपथ ब्राह्मण या फिर यजुर्वेद। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूजीसी ने इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन बनाया है। तो जब हम इनके बारे में पढ़ रहे होते हैं, जैसे हम वैदिक जो संस्थाएं हैं उनको जब हम पढ़ रहे हैं, दो ही तो संस्थाएं थी, एक सभा और समिति, ठीक है। सभा और समिति का बारे में हमें कहाँ से पता लगता है? ये पता लगता है हमें अथर्ववेद से, ठीक है। अथर्ववेद में इसके बारे में मेंशन किया गया है और इसमें सभा और समिति को प्रजापति की पुत्रियां बताया गया है, प्रजापति की जो प्रजा की जो पुत्रियां इनको माना गया है, ठीक है। सभा में एलीट लोग रहते थे और समिति में सभी लोग इकट्ठे हो जाते थे, सभी व्यक्ति उसमें शामिल होते थे, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें आगे चलकर उन्होंने कई बार क्वेश्चन बनाया है, आगे वो भी मैं दिखाऊंगा, जिसमें उन्होंने कहा है कि क्या सभा में या समिति में स्त्रियां भी भाग लेती थी, क्या सभा और समिति में राजा भाग लेता था या नहीं लेता था, ऐसी स्टेटमेंट बेस्ड वो क्वेश्चन बनाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैं पहले ही आपको बता रहा था कि जो हड़प्पा कालीन स्थल हैं उनके जो पुरातात्विक अवशेष मिले हमें, वहाँ से बहुत कुछ हमें जानने को मिलता है। हिस्ट्री उसी को कहते हैं जो आपके फैक्ट के ऊपर आधारित होती है, तथ्यों के ऊपर आधारित होती है, उसी को तो हिस्ट्री कहते हैं ना। तो यहाँ पर हमने देखना है कि हड़प्पा के जो स्थल हैं उनमें क्या विशेषताएं थी उनकी। जैसे मोहनजोदड़ो, वहाँ से हमें क्या मिला ऐसा जहाँ से हमें यहाँ बता सकें कि मोहनजोदड़ो से हमें ये वाली चीज़ मिली थी। जैसे मोहनजोदड़ो से हमें बड़ा अन्नागार मिला है, वहाँ बड़ा स्नानघर भी मिला था, बड़ा अन्नागार, वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा अनाज स्टोर करके रखते थे क्योंकि वहाँ से हमें बड़े बड़े गोदाम मिले हैं। तो सीधा मिलाइए आप इसको, ए को मिलाओ आप सीधा दो के साथ। लोथल गुजरात में पड़ता है, ठीक है। लोथल से क्या मिला? लोथल से हमें ईंटों से बनी हुई गोदी मिली है, लोथल से ईंटों से बनी हुई गोदी हमें मिली है। और कालीबंगा, जिसको काले रंग की चूड़ियों के नाम पर इस जगह का नाम पड़ा था, तो यहाँ से क्या चीज़ हमें मिली है? यहाँ पर नगर, दुर्ग और निचली बस्ती, ठीक है। एक नगर दुर्ग मिला है, उसके साथ साथ उसकी निचली नीचे की साइड एक बस्ती मिली है। तो ऐसी एविडेंसेस हमें मिलती हैं कालीबंगा से। तो आगे चलो, सुतकांगे डोर। सुतकांगे डोर में नगर, दुर्ग और किलेबंद निचली बस्ती, जो निचली बस्ती थी उसको भी ऑलराउंड उसकी किलेबंदी कर रखी थी उन्होंने। ये कहाँ से मिली है?
नगर दुर्ग और किले बंद निचली बस्ती ये मिली हमें सुतकांगे डोर से, ठीक है। तो इसका आंसर मिलाओ क्या होगा, ए का दो होगा, बी का तीन होगा और सी का एक होगा, डी का चार होगा। तो आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी, ठीक है, B is the answer of this question. Most of the seals of Harappan civilization are made up of, मतलब यह है कि हड़प्पा सभ्यता की अधिकांश मोहरें किस चीज़ की बनी हुई थी। तो हड़प्पा सभ्यता की जो मोहरें थी वो लगभग हमें 2000 के आसपास मोहरें आज तक प्राप्त हो चुकी हैं। इनकी लंबाई और चौड़ाई, जैसे हम इसको डायमेंशंस इसकी यदि हम देखें तो ये 2.8 इंटू टू पॉइंट आठ सेंटीमीटर इनकी मेज़रमेंट है, ठीक है, जो हड़प्पा हमें मोहरें मिली है, ठीक है। याद रखना, कई बार आपसे पूछ लिया जाए तो आपको इसका आंसर आना चाहिए। तो ये मोस्टली ये बनी हुई थी सेल खड़ी की, ठीक है। तो आंसर था इस प्रश्न का ऑप्शन डी। फिर से ये वैसा ही क्वेश्चन है, नरेश हैं, उनके कौन से राज्य थे, ठीक है, मिलाइए इसको। अश्वपति कैकेय राजा थे, मैं पहले ही आपको करवा चुका हूँ। राजा परीक्षित जो थे ये अभिमन्यु के बेटे थे, ठीक है, ये कुरु के शासक हुआ करते थे। निषुक्चु ये वत्सभूमि के राजा थे और प्रद्योत महासेन जो थे ये अवंती के शासक हुआ करते थे। तो इसका आंसर था ए का दो, बी का तीन, सी का चार, डी का एक। तो ये भी है ऑप्शन ए में, ठीक है, A is the answer of this question. बार बार आते हैं तो इसका मतलब आप बार बार रिवीजन भी करते जाओ तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। एग्ज़ाम में थोड़े दिन बचे हैं, प्रैक्टिस करना ही हमारा पर्पस है, है ना। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करके क्वेश्चन जाओगे उतना ही अच्छा रहेगा। जैसे मैं क्वेश्चन यहाँ पर अटैम्प्ट करता हूँ तो आप मेरे से पहले ही क्वेश्चन को या वीडियो को थोड़ा सा एक बार उसके ऊपर उंगली लगा के पॉज कर लो। उससे क्या होगा कि आप क्वेश्चन को खुद से पढ़ पाओगे, खुद से अटैम्प्ट करोगे, आपको भी पता लगेगा हाँ इसका आंसर ये होना चाहिए। साथ ही वीडियो को प्ले करो, आपको उसका आंसर मिल जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आपकी तैयारी भी होती जाएगी, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित स्थलों में से कहाँ पर सबसे पहले चित्रित मृदभांड पीजीडब्ल्यू का प्रमाण हमें मिला था? अछेतर, अतरंजी खेड़ा, हस्तिनापुर या फिर श्रावस्ती से। देखो सबसे पहले 1940 और चौतालीस फोर्टी फोर के मध्य उत्तर प्रदेश का एक जिला है बरेली, वहाँ पर अछेतर नाम के एक टीला जिसकी खोज किसने की थी? खोज की थी बीबी लाल ने, ठीक है, बीबी लाल ने इसकी खोज की थी। उन्होंने यहाँ पर सबसे पहले चित्रित मृदभांड पाए थे, ठीक है, उनका प्रमाण उनको अछित्र से मिला था। इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए। निम्नलिखित प्राचीन भारतीय व्याकरण आचार्यों को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, ठीक है। देखो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में हमें पता लग जाता है यूजीसी के जो प्रोफेसर्स हैं उनका माइंडसेट कैसा है, वो कैसे क्वेश्चन फ्रेम करते हैं। यहाँ से ये तो पता लग गया वह कात्यायन के ऊपर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पाणिनि के ऊपर तो उन्होंने कई बार क्वेश्चन पूछा है, वामन के ऊपर पूछा है, यस्क के ऊपर भी पूछा है, ठीक है। पाणिनि जो थे ये 400 बीसी में थे, ठीक है, याद रखना। और वहीं पर हम जब बात करते हैं कात्यायन की, ये 300 बीसी के आसपास इनका समयकाल जो हमें एविडेंसेस मिलते हैं वहाँ से पता चलता है। जो याशक थे, यासक जो थे ये वैदिक पीरियड में एग्जिस्ट करते थे। इनका समयकाल था 1500 बीसी से लेकर के, जो वैदिक पीरियड मान लो तो टोटल 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी के आसपास जो वैदिक पीरियड की हमें डेट्स पता लगती हैं कि वहाँ पर वैदिक पीरियड था, ठीक है। जो वामन थे ये एट्थ सेंचुरी और नाइन्थ सेंचुरी के बीच में व्याकरण के काफ़ी अच्छे ये आचार्य थे, वामन आचार्य, ठीक है, एट्थ सेंचुरी से लेकर नाइन्थ सेंचुरी के मध्य थे, ठीक है। इनका अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगा के देखो, सबसे पहले आएगा चार, ठीक है, उसके बाद आएगा दो, ठीक है, चार सौ बीसी वाला, फिर तीन सौ बीसी, उसके बाद आएगा ऑप्शन तीन। तो ठीक है, ये था आंसर ऑप्शन बी में, B is the answer of this question. 2015 में ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पर जो गलत है वो हमने देखना था। राखी घड़ी बिल्कुल मध्य शहर, ठीक है, ये बिल्कुल सही था। हड़प्पा शवादान एच वहाँ से हमें मिले हैं। कालीबंगा पुरुष और स्त्री के साथ युगम शवादान, ये भी वहाँ हमें मिलते हैं। मोहनजोदड़ो शवादान आर थर्टी सेवन, जो शवादान आर थर्टी सेवन है ये हमें मोहनजोदड़ो से नहीं मिले हैं, ये मिलते हैं हमें हड़प्पा से, ठीक है, याद रखना ये हड़प्पा से मिलते हैं, तो ये इस प्रकार गलत हो जाएगा। हड़प्पा स्थल की जो वर्तमान पाकिस्तान पंजाब प्रांत में मिंटगुमरी जिले में स्थित है, 1921 में सबसे पहले दयाराम साहनी ने इसका सर्वेक्षण किया था। 1923 में, इसके बाद लगातार कॉन्टीन्यूसली 1926 में, 1946 में मार्टिन व्हीलर तक जाके उन्होंने सबने उत्खनन किया था हड़प्पा का, ठीक है। तो हड़प्पा से हमें जो समाधि आर थर्टी सेवन उसका नाम दिया गया था, ये मिली है, ठीक है। तो आंसर था इसका ऑप्शन सी, because ये इसके साथ सुमेलित नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। सूची एक में हड़प्पीय स्थल हैं और सूची दो में पुरातात्विक अवशेष, वहाँ से जो भी हमें चीज़ें मिली थी उनको मिलाइए। मोहनजोदड़ो से क्या मिला है, हड़प्पा से क्या मिला था, लोथल से, बनावली से क्या क्या चीज़ें हमें मिली हैं। ऑप्शन हैं हमारे पास कांसे रथ, उत्कीर्ण कांसे कुल्हाड़ी, पक्की मिट्टी का हल, हाथी दांत का स्केल। चलो मिलाओ, मेरे साथ ही मिलाते जाओ, आपको भी इसका आंसर पता लग जाएगा। मोहनजोदड़ो से हमें मिली है उत्कीर्ण कांसे की जो कुल्हाड़ी थी वो हमें मिली है, ठीक है। तो मिलाओ इसको, ए का होगा दो, ठीक है। आगे हड़प्पा से, हड़प्पा से हमें मिले कांसे का रथ, ठीक है, थोड़ा मुश्किल है। लोथल गुजरात से हमें मिले हाथी दांत का स्केल, हाथी दांत का स्केल हमें मिला है लोथल गुजरात से, याद रखिएगा। और बनावली से मिले हैं पक्की मिट्टी का हल, ठीक है। चलिए इसका आंसर मिलाइए, ए का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन। तो ये है किस में है भाई, ये ए का दो, तो ए का दो तो केवल सी में ही है ना, तो C is answer of this question. आप भी फिर से मिला लो इसको एक बार, थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन यूजीसी के अलावा और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आता है, तो इसका मतलब पढ़ के जाना चाहिए हमें, ठीक है। यूजीसी नेट दिसंबर 2015 में ये पूछा गया था। निम्नलिखित में से किस वैदिक देवता का आह्वान एशिया माइनर के भोजक कोई अभिलेख से मिलता है? हमने यहाँ पर देखना है भोजक कोई अभिलेख जो 1400 बीसी में लिखा गया था, 1400 बीसी में लिखा गया था, वहाँ पर वैदिक काल के जो देवता हैं, कौन-कौन से देवता उस पर लिखे हुए हैं। ऑप्शन है हमारे पास अग्नि, रूह, सोम, इंद्र, सूर्य, विष्णु, रुद्र, मारुत, पूषण, भाग, इंद्र, नासत्य, मित्र, वरुण। उस पर क्लियरली लिखा है, एक तो है इंद्र, दूसरे नासत्य, मित्र और वरुण, इनका वहाँ पर नाम उत्कीर्ण कर रखा है। तो आंसर है ऑप्शन डी। किस स्थान से मानव जीवाश्म के अवशेष स्वस्थाने पुरापाषाणीय उपकरणों के साथ मिले हैं? अतिरापक्कम, भीमबेटका, डीडवाना, हथनौरा। हथनौरा से हमें उच्च पुरापाषाणकालीन स्थल है हथनौरा। हथनौरा की खोज की थी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में, ठीक है, 1987 में इसकी खोज हुई थी। तो यहाँ से हमें सबसे पहले मानव खोपड़ी प्राप्त हुई है, जिसको हम होमो इरेक्टस समूह में रखते हैं कि वो होमो इरेक्टस मानव जो था उसकी खोपड़ी है। और जहाँ से ही हमें पशुओं के जीवाश्म के रूप में हाथी की दो प्रमुख प्रजातियाँ प्राप्त हुई हैं, ठीक है, याद रखना हथनौरा से ही हमें हाथी की दो अलग-अलग प्रजातियों के बारे में भी हमें पता लगता है। तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन डी। कहाँ पर सबसे ज़्यादा संख्या में ताम्र सांचे मिले हैं? जोधपुर, हैदराबाद, सईपई या फिर गुनगरेरिया, कहाँ से मिले हैं? देखो सबसे ज़्यादा जो समय सांचे तांबे के सांचे मिले हैं वो 424 के आसपास मिले हैं और 102 चांदी के पतले पतले पत्थर मिले हैं। तो ये हमें मिले हैं गुगनेरिया से, ठीक है। तो D is answer of this question. Gugneria कहाँ पर पड़ता है? क्या कोई स्टूडेंट ऐसा है जो बता सकता है कि गुगनेरिया जगह वर्तमान में कौन से राज्य में पड़ती है? कमेंट करिए, मैं याद रखूँगा। फिफ्टी फोर्थ नंबर पर क्वेश्चन है। जो भी बच्चा सबसे अच्छा आंसर लिखेगा, थोड़ा डिटेल में लिखिएगा जगह के बारे में, उसका उत्खनन किसने किया था, पूरी डिटेल में लिखिएगा। थोड़ी सी रिसर्च कर लिया करो आप भी, आपका उससे कॉन्फिडेंस बिल्ट ही होगा, है ना। चलिए बताइए कि गुनगरेरिया जगह कौन से वर्तमान में राज्य में पड़ती है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सबसे पहले किसने ये प्रतिपादन किया है कि हड़प्पीय संस्कृति का विकास सिंधु क्षेत्र के स्वत हुआ और इसमें से पश्चिम का अंतर्बोध नहीं था, पश्चिम वालों का कोई भी इसमें इंटरफेरेंस नहीं था।
दयाराम साहनी, राखलदास बनर्जी, जॉन मार्शल या फिर माधव स्वरूप वत्स्य। संस्कृति क्या होती है? कोई ऐसी जगह जहाँ से बहुत सारी चीज़ें हमें मिली हैं, बहुत सारी चीज़ें एक साथ मिली हों, उसको संस्कृति में जोड़कर देखा जाता है। सबसे पहले इसके बारे में जॉन मार्शल ने स्टेटमेंट दी थी, जो संस्कृति है यहाँ की, इसका विकास सिंधु क्षेत्र में ही हुआ है और ये पश्चिम का इसके साथ कोई भी लेना देना नहीं था। इस प्रश्न का उत्तर हो गया ऑप्शन सी, जॉन मार्शल। क्योंकि सबसे पहले जो जगह खोजी गई थी वो खोजी गई थी हड़प्पा। हड़प्पा ही स्थल था, सबसे पहले वो खोजा गया था, उसी के ऊपर हड़प्पा सभ्यता का नामकरण हुआ, ठीक है। इसके बाद में जब कार्बन डेटिंग की गई तो ये माना गया कि छब्बीस सौ बीसी से लेकर के उन्नीस सौ बीसी के बीच में ये लगभग समय काल में ये जगह एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। कार्बन डेटिंग से हमें पता चला है, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी, जॉन मार्शल। चलिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल था, एक बार इसको आप ज़रूर नोट कर लीजिए। भारोपीय भाषा का प्राचीनतम अभिलेखीय प्रमाण कहाँ से मिलता है? The oldest archival evidences of Indo European languages is found in, कहाँ पर मिली थी? बैक्टीरिया से, इराक से, ईरान से, सीरिया से। देखो, हिंदू यूरोपीय भाषा का सबसे पहले जो पुराना जो नमूना हमें मिलता है वो मिलता है हमें इराक से, ठीक है। लगभग 1600 बीसी के आसपास वहाँ पर हमें कुछ अभिलेख मिले हैं, वहाँ से हमें ये ज्ञात होता है कि वहाँ पर आर्यों का नाम उत्कीर्ण कर रखा था उन्होंने उसके ऊपर, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर था ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से किस पुरोहित ने गायत्री मंत्र का संकलन किया था? ऑप्शन थे वशिष्ठ, वासुमित्र, अत्रि या फिर भरद्वाज। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछा जा चुका है। गायत्री मंत्र का विवरण हमें मिलता है मुंडको उपनिषद से और ये तीसरे मंडल में दर्ज है, ठीक है। टोटल दस मंडल हैं ऋग्वेद के, उसमें तीसरे मंडल में इसको दर्ज किया है। तो इसकी रचना की थी ऋषि विश्वामित्र ने, ठीक है। याद रखिएगा इसके बारे में, बहुत बार ये ज्योतिषी ने क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। और ऋषि विश्वामित्र और ऋषि वशिष्ठ के बीच में एक संबंध भी है। एक युद्ध हुआ था दस राज्य युद्ध। दस राज्य युद्ध का मतलब ये नहीं था कि वहाँ पर जो राजा थे एक तरफ दस थे, दूसरी तरफ एक रह गए थे भरत जो जन के राजा थे, राजा सुदास, और जो दूसरे जन थे ना वो जन थे, उनको राजा नहीं काउंट किया जाएगा। आप हिस्ट्री में ध्यान से पढ़ोगे तो आपको ये पता लगेगा कि वो राजा नहीं थे, वो जन के जो प्रमुख हुआ करते थे, ठीक है। तो उनके साथ युद्ध हुआ था। युद्ध का कारण यही था कि ऋषि जो विश्वामित्र थे, पहले राजा सुदास की जो था उसके वो एक पुरोहित हुआ करते थे, बाद में किसी कारण उन्होंने उनको पुरोहित पद से हटा दिया और उसकी जगह पर उन्होंने ऋषि वशिष्ठ को लगा दिया था। इसी कारण जो विश्वामित्र थे वो गुस्से में आ गए। उन्होंने छोटे-छोटे जो जन थे, कुछ आर्यन थे, पांच आर्यन थे और पांच अनार्यन थे, उनको इकट्ठा किया। बाद में युद्ध लड़ा गया। परुष्णी नदी जो आजकल रावी नदी कहा जाता है उसके तट पर लड़ा गया था ये युद्ध, और इसमें विजय मिली थी राजा सुदास को, और जो बाकी के दस जन थे वो सभी हार गए थे, ठीक है। इनमें आपस में काफ़ी ज़्यादा रिलेशन है, तो याद रखिएगा इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी। गायत्री मंत्र का संकलन किया था ऋषि विश्वामित्र ने, ये तभी किया था जब उन्होंने युद्ध किया था, ठीक है। और इसकी जानकारी हमें मिलती है ऋग्वेद के तीसरे मंडल में, ठीक। यूनानी अधिवास बुक्का फला स्थित है। क्वेश्चन काफ़ी घुमा के पूछा था यूजीसी ने। Greek settlement was situated Bukka Phela. Bukka Phela Sikandar ने दो नगरों की स्थापना की थी, ठीक है। पहला नगर उसने जब विजय प्राप्त की थी उसकी उपलक्ष्य में बनाया बसाया था, जिसका नाम रखा था निकैया, निकैया नाम रखा था। और निकैया का मतलब होता है विजय, विजय करना, निकैया मतलब विजय नगर, ठीक है। और दूसरा उसने बनाया था जो नगर बसाया था उसका नाम था बदकफेला। बदकफेला, बदकफेला उसके घोड़े का नाम था। वहाँ पर उसका घोड़ा मरा था, जहाँ पर उसका घोड़ा मरा उसने वहाँ पर ही एक नगर का निर्माण करवाया, बाद में उसका नाम बुक्का फला पड़ा, ठीक है। तो ये घोड़ा उसका मरा था, मरा कहाँ पर था? वो मरा था झेलम नदी के तट पर, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर था ऑप्शन सी। मैं शुरू शुरू में आपको एक चीज़ समझा चुका हूँ कि हड़प्पा सभ्यता के विकास के बारे में बहुत सारे राइटर्स ने अपनी अपनी स्टेटमेंट्स दी हैं, सबके बारे में पढ़िएगा, जो जिसे यहाँ से क्वेश्चन बना सकता है, ठीक है। यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता के विनाश के सिद्धांत, विनाश कैसे हुआ था उसका, हताश कैसे हुआ था हड़प्पा सभ्यता का। कुछ कह रहे हैं कि आर्यों ने आक्रमण किया था, आर्य आए, उन्होंने सभी जितने भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनको मार दिया। वैसे ये सत्य तो नहीं लगता मुझे, लेकिन इसका समर्थन किया था आर पी चंद्रा और मार्टिन व्हीलर ने, ठीक है। याद रखिएगा, आर पी चंद्रा और मार्टिन व्हीलर कहते हैं कि आर्यों ने आक्रमण कर दिया था। लैम्ब्रिक कहते हैं कि सिंधु नदी ने अपना प्रवाह में परिवर्तन कर लिया था, तो ये भी मुझे ज़्यादा लगता नहीं है, ठीक है। पानी की कमी हो गई थी जिस कारण वहाँ की पूरी की पूरी सभ्यता ही ख़त्म हो गई थी। ए एल मुगल इसके बारे में कहते हैं, ठीक है। और निरंतर बाढ़ आती रहती थी लगातार। बाढ़ के बारे में कौन कहते हैं? रॉबर्ट एल रेक्स और जॉर्ज एफ डेल्स कहते हैं कि वहाँ पर लगातार बाढ़ आती रही जिस कारण वो लोग सारे मारे गए और सभ्यता खत्म हो गई। चलिए इसका आंसर देखिए क्या होगा, ए का चार, बी का एक, सी का दो, डी का तीन। तो आंसर है यहाँ पर option A, A is answer of this question. निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर देखना है कि वेद हैं, उनके ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से थे, ठीक है। ऋग्वेद का कौन सा था, सामवेद का, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इनके कौन कौन से ब्राह्मण ग्रंथ हैं। यहाँ पर देखिए ऋग्वेद का ऐतरेय ब्राह्मण था, बिल्कुल सही है। ऋग्वेद सबसे प्राचीनतम वेदों में माना जाता है ऋग्वेद, ठीक है। इसका ऐतरेय था, कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ इसी का ही है, ठीक है। यदि यहाँ पर कौशितकी लिखा होता तो ये भी ठीक होता। दो ग्रंथ है इसके, ब्राह्मण ग्रंथ दो हैं, ठीक है। सामवेद का पंचविश और जैमिनी है, तैत्तिरीय ब्राह्मण ग्रंथ नहीं है, ठीक है, ये गलत है। और यजुर्वेद के कौन कौन से हैं? यजुर्वेद के शतपथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण ग्रंथ है। ये जो तैत्तिरीय ब्राह्मण ग्रंथ है ये यजुर्वेद का ग्रंथ है और शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ भी उसी का ही है।
और अथर्ववेद का गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ है, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है, याद रखिएगा। और सामवेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है? सामवेद का है पंचविश और जैमिनी, याद रखना, जैमिनी ब्राह्मण ग्रंथ और पंचविश जो उनके सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ है। तो जो यहाँ पर सही सुमेलित नहीं था वो था ऑप्शन बी, ठीक है, B is the correct answer of this question. हमारे पास सूची एक में राज्य हैं, सूची दो में राजधानी है। सोलह महाजनपद, महात्मा बुद्ध के जन्म से पहले ही भारतवर्ष सोलह महाजनपदों में बांटा हुआ था। इसकी जानकारी हमें महात्मा बुद्ध जो बुद्धिज़्म का अंगुत्तर निकाय है और जैनिज़्म का भगवती सूत्र है उसमें मिलती है। सोलह महाजनपद के बारे में जानकारी इन दोनों ग्रंथों में मिलती है, ठीक है, कहीं भी लिखा आ जाए तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इनकी जो राजधानियाँ थी वो मिलाइए, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, खुद ही मिलाइए, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है, ठीक है। मत्स्य की राजधानी थी विराटनगर, ठीक है, और वत्स्य की राजधानी थी कौशाम्बी, और वज्जी की राजधानी थी वैशाली, और कुरु इंद्रप्रस्थ, ठीक है। इंद्रप्रस्थ को हम दिल्ली भी कहते हैं, दिल्ली का पुरातन नाम इंद्रप्रस्थ भी था, ठीक है। अब इसकी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मिला के देखो आंसर क्या होना चाहिए। ए का तीन होगा, ए का तीन केवल यहाँ पर ऑप्शन सी में ही है, ठीक है। C is the answer of this question. निम्नलिखित वक्तव्यों में से हमने देखना है कि कथन और कारण के क्या रिलेशन बनता है। पढ़िए स्टेटमेंट। हड़प्पा संस्कृति के लोगों को हल आधारित कृषि का ज्ञान था। यस, बिल्कुल ठीक है। जो हड़प्पाकालीन लोग थे वह हल के आधार पर खेती करते थे, क्योंकि खेती के हमें बहुत सारे एविडेंसेस मिले हैं, जैसे बनावली है, वहाँ से हमें प्रौढ़ हड़प्पा स्थल के हल का पक्की मिट्टी का एक नमूना प्राप्त हुआ है। यस, ये भी बिल्कुल ठीक है। Both the statement are true and ये इसकी एक्सप्लेनेशन भी करता है, ठीक है। तो आंसर इसका है option A, A is the answer of this question. जैसा कि गौतम बुद्ध और बौधायन ने उल्लेख किया है कि वैदिक उत्तर काल में वार्षिक ब्याज दर क्या थी। देखो, वैदिक उत्तर काल में वार्षिक एनुअल ब्याज दर की बात करें यहाँ पर, ठीक है, तो ये हमें जो जैसा कि बौधायन से हमें पता लगता है तो ये थी फिफ्टीन परसेंट, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत ब्याज उस समय लिया जाता था, ठीक है। C is the answer of this question. निम्नलिखित में से किस स्थल से लघु पाषाणिक संदर्भ में एक हाथी दांत का लटकन प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस हैं हमारे पास बागौर, दमदमा, महदहा, सराय नहर, राय। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूजीसी ने दो तीन बार नहीं कई बार इसको पूछा है, ठीक है। चलिए, इसका सही आंसर था ऑप्शन, ऑप्शन बी दमदमा। दमदमा उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित यह मध्य पाषाणकालीन स्थल है। यहाँ से हमें हाथी दांत का लटकन और हड्डियों से बने हुए कई प्रकार के औजार प्राप्त हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे औजार प्राप्त हुए हैं, ठीक है। यहाँ से हमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट मिली है, इकतालीस, फोर्टी वन, याद रखिएगा, इकतालीस मानव शवाधान और गर्त चूल्हे, ठीक है, 41 के आसपास हमें मानव शवाधान मिले हैं और नीचे गर्त में बनाए गए चूल्हों के प्रकाश भी हमें पता चलता है। ठीक, तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी। निम्नलिखित पुरोहितों में से कौन यज्ञ के संपादन का निरीक्षण करता था? जब यज्ञ शुरू होता था उससे पहले और यज्ञ के दौरान और साथ साथ यज्ञ खत्म होने तक पूरी की पूरी विधि का जो निरीक्षण कौन करता था? होता, ब्रह्मा, उद्गाता, अथर्व्यु, कौन करता था? इसका आंसर क्या होना चाहिए? ठीक, सही उत्तर है ऑप्शन बी, ब्रह्मा। ब्रह्मा, ब्रह्मा देखो, ब्रह्मा जो है अथर्ववेद के ज्ञाता को ब्रह्मा कहते हैं, अथर्ववेद के ज्ञाता को ब्रह्मा कहते हैं। अब ये भी आपको याद होना चाहिए, होता किसको कहते हैं? जो ऋग्वेद के ज्ञाता हैं, जो ऋग्वेद की जानकारी रखते हैं, उनको कहते हैं होत या होता। ठीक है, और जो गाकर मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, जो गाकर, उनको कहते हैं उद्गाता, मतलब गाकर, उद्गाता, गाकर मंत्रों का उच्चारण करने वालों को उद्गाता कहा जाता है। तो जिसमें गायन विद्या के बारे में जानकारी दे रखी है वो कौन सा ऋग्वेद है? वो है सामवेद। ठीक है, सामवेद। तो ये है ऋग्वेद। और ब्रह्मा, ब्रह्मा का जो जानकार होता है उसको यानी कि अथर्ववेद के जानकार को ब्रह्मा कहते हैं। ठीक है, अथर्ववेद के जानकार को ब्रह्मा कहते हैं। और अथर्व किसे कहते हैं? जो यजुर्वेद होता है ना, यजुर्वेद में जितने भी कर्मकांड है, यज्ञ विधि है, उसके संपादन के बारे में जानकारी दी है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी। चलिए let's move on the next question. सूची एक को सूची दो के साथ हमने फिर से मिलाना है। सूची एक में सूत्र दे रखे हैं और सूची दो में उनके साथ कौन-कौन सी विशेषता जुड़ी हुई थी। मिलाइए इसको, वीडियो को कर लीजिए पॉज, मिलाइए। श्रौत सूत्र, गृह सूत्र, धर्म सूत्र और शुल्ब सूत्र। वैदिक साहित्य को बनाए रखने में, जैसे वैदिक साहित्य तो काफ़ी बड़ा है जिसमें सभी वेद आते हैं, उनके आगे चलकर उनको थोड़ा संक्षिप्त करने के लिए कुछ सूत्रों की रचना की गई थी। यह सूत्र छठी बीसी में, सिक्स्थ बीसी में इनकी रचना की गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, और टोटल कितने सूत्र हैं? टोटल सूत्र जो हैं वो छः प्रकार के हैं। कई जगह पर आपको सिक्सटीन मिलेगा, लेकिन सिक्सटीन उसकी एक्सपेंड की गई उनकी शाखाएं हैं। ठीक है, टोटल छः सूत्र हैं और इनमें कौन-कौन से आते हैं? एक तो आता है शिक्षा, ठीक है, याद रखना शिक्षा। दूसरा कौन सा है? दूसरा आता है कल्प, ठीक है, और तीसरा थर्ड वाला कौन सा है? याद रखिए टोटल छः हैं। तीसरा है व्याकरण, ठीक है, व्याकरण।
और फोर्थ वन कौन सा है? वो है निरुक्त, निरुक्त, ठीक है। और उसके बाद आता है छंद और ज्योतिष, ठीक। ये छह प्रकार के सूत्र होते हैं। अब आगे आपको और चीज़ याद रखनी है, कल्प सूत्र की आगे तीन शाखा हैं, याद रखना। कल्प सूत्र की तीन शाखा हैं, एक तो है श्रौत सूत्र, दूसरी है गृह सूत्र और तीसरी है धर्म सूत्र, ठीक। इतना तो याद रहेगा, ठीक है। श्रौत सूत्र की दो शाखाएं, एक तो है इसकी श्रौत सूत्र की शुल्ब सूत्र और श्रौत सूत्र, ये दो प्रकार दो हिस्सों में बंट जाता है आगे। जो श्रौत सूत्र है इसमें बलि संबंधी नियम दिए गए हैं, वहीं शुल्ब सूत्र में यज्ञ वेदी को मापना इसकी जानकारी दी गई है। यज्ञ वेदी को मापने की जानकारी हमें शुल्ब सूत्र से मिलती है। और जो गृह सूत्र है ये घरेलू अधिकार के बारे में जानकारी देता है। जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, गृह का मतलब घरेलू घर के अधिकारों के बारे में जानकारी इससे मिलती है। और धर्म सूत्र जो है धर्म अथवा विधि के बारे में जानकारी देता है धर्म सूत्र। तो इसका आंसर मिलाइए क्या होना चाहिए। सही उत्तर है ऑप्शन ए, ए का दो, बी का तीन, सी का चार और डी का एक, ठीक, याद रहेगा ना अब। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा कालीन तौल का अनुपात क्या था? वैसे ये क्वेश्चन तीन से चार बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। हड़प्पा कालीन तौल का अनुपात क्या था, यहाँ तो मैंने एक बार ही लिया है, लेकिन ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चनों में से तीन से चार बार पूछा जा चुका है। तो ये था हड़प्पा कालीन तौल का अनुपात वन अनुपात दो अनुपात चार अनुपात छः। तो B is answer of this question, ठीक है। देखो एक चीज़ हमेशा याद रखिए, मान लो आपके पास दस हज़ार रुपये हैं, अज्यूम करते हैं दस हज़ार रुपये में क्या है कि आपके सुबह जब उठते हैं या फिर आप घर से निकलते ही हैं तो आपके दस हज़ार रुपये में से दो हज़ार रुपये कहीं गिर जाते हैं, अज्यूम करके चलते हैं। अब वो दो हज़ार रुपये आपके गिर गए तो क्या आप बाकी के आठ हज़ार रुपये जो होते हैं उसको भी फेंक दोगे, उसको भी कहोगे कि दो हज़ार रुपये तो चले गए, अब यार हम हमने इसका आगे क्या करना है, इसको भी फेंक देते हैं। कभी ऐसा करते हैं? नहीं करते हैं ना। ठीक वैसे ही पूरे दिन में हमें चौदह सौ चालीस मिनट का समय मिलता है। पूरे दिन में चौबीस घंटों में चौदह सौ चालीस मिनट का समय मिलता है। अब मान लो सुबह उठते समय हम लेट हो गए, जब हम पढ़ने में भी थोड़ा लेट हो गए या किसी काम को करने में थोड़ा लेट हो गए, तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि पूरा दिन ही वेस्ट कर दो, पढ़ाई की तरफ जाओ ही नहीं। नहीं ना, जितना समय चला गया सो चला गया, बाकी के रेस्ट ऑफ द टाइम को आपने अच्छे से यूटिलाइज़ करना है, अपनी बुक्स के ऊपर आना है, अपने टाइम टेबल को फिर से मैनेज करना है। हो सकता है कि आपके टाइम टेबल में केवल एक आध पीरियड आपका मिस हो जाए, बाकी के पीरियड तो आपने अटैम्प्ट करने हैं ना, बाकी का टाइम तो आपने यूटिलाइज़ करना है।
कभी भी हमें अपने टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहिए। टाइम की इंपॉर्टेंस जब तक आप समझते रहोगे, जीवन में कभी भी आप विफलता का सामना नहीं करोगे। मेरा मानना है कि टाइम की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है हमारे जीवन में, सदुपयोग करने की इंपॉर्टेंस उससे भी कहीं ज़्यादा होती है। तो आप क्या सोचते हैं इसके बारे में लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन ऋग्वेद कालीन सभा और समिति के संदर्भ में सही है? ठीक है, यहाँ पर सही कथन हमने देखना है। सभा सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करती थी जबकि समिति विशिष्ट वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। नहीं, ये गलत है, ठीक है, ये तो गलत है। सभा विशिष्ट वर्ग का प्रतिनिधित्व करती थी जबकि समिति सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। यस, ये बिल्कुल ठीक है। सभा में जो कुलीन लोग होते थे, जो अच्छे मतलब जिनके काफ़ी विशिष्ट जन होते थे, उनको सभा में शामिल किया जाता था। वहीं जो समिति होती थी उसमें सामान्य वर्ग के लोग होते थे, सभी लोग वहाँ शामिल होते थे, ठीक है। तो सभा और समिति के बारे में जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? अथर्ववेद से। याद रखिएगा, अथर्ववेद में इनको प्रजापति की दो पुत्रियों की संज्ञा दी गई है। तो सी भी गलत है और डी भी गलत है, ठीक है। B is the answer of this question. सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। मैंने पहले आपको कहा था ना, जितनी भी संस्कृतियां हैं उनके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। संस्कृतियों को पढ़ो अच्छे से, ठीक है, और उनकी टाइमलाइन ज़रूरी है, टाइमलाइन ज़रूर पढ़ा करो कि जैसे सोन संस्कृति ये थी निम्न पुरापाषाण संस्कृति के साथ संबंधित, ठीक है, तो मिलाओ इसको ए का दो, ठीक। निवासा संस्कृति जो थी ये थी मध्य पुरापाषाण संस्कृति के साथ संबंधित, और बाघौर संस्कृति जो है ये उच्च पुरापाषाण संस्कृति के साथ संबंध रखती है, और कोढिलवा संस्कृति जो नवपाषाण संस्कृति है, मिलाइए इसको, तो आंसर मिलाइए इसका क्या होना चाहिए, ए का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन, तो ये है ऑप्शन डी में, ठीक है, D is answer of this question. निम्नलिखित में से किस ताम्रपाषाण कालीन स्थल से तांबे के प्रयोग का साक्ष्य प्राप्त हुआ है? लेकिन, लेकिन प्रस्तर उपकरण प्राप्त नहीं हुए, वहाँ से हमें पत्थरों के औजार प्राप्त नहीं हुए हैं। आहाड़, गिलुंद, कायथा, नवदा टोली कहाँ से हुए हैं? देखो जो आहाड़ है ये एक प्राचीन तांबवती नाम के नाम से जाना जाता था, ठीक है, तांबवती, यहाँ से तांबे की जो चीज़ें हमें प्राप्त हुई हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ से हमें कहीं से भी प्रस्तर उपकरणों की जानकारी नहीं मिलती है। तो A is the answer of this question. किसने सबसे पहले भारत पर आर्यों के आक्रमण के बारे में सिद्धांत दिया था कि आर्यों ने भारत पर आक्रमण किया था? ऑप्शंस हैं हमारे पास I V M Wheeler, Gordon B Childe, J Marshall या फिर आर पी चांद।
कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है ये थोड़ा सा, लेकिन आर्यों ने आक्रमण किया था यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता को, उन्होंने पूरी तरह से ख़त्म किया था, ऐसा सिद्धांत देने वाले कुछ विद्वान थे। उनमें एक तो आते हैं Mortimer Wheeler, D D Kosambi, H D Sankalia और गार्डन चाइल्ड। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शंस में सभी हैं, सभी विद्वानों ने इसके बारे में कहा था कि भारत पर आर्यों ने आक्रमण किया होगा, लेकिन सबसे पहले इसके बारे में जानकारी दी थी मार्टिमर व्हीलर ने। ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा option A. Is it clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर वैदिक कालीन पंचाल राज्य का प्रसिद्ध दार्शनिक नरेश कौन था? उत्तर वैदिक काल का समय था लगभग 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी के बीच में। ठीक है, और उस समय पंचाल राज्य का कौन नरेश था? ऑप्शन थे हमारे पास अजातशत्रु, राजा परीक्षित और प्रभान जैबली या फिर श्वेतकेतु। देखो अजातशत्रु जो था ये मगध का राजा नहीं था, ये काशी का राजा था। ठीक है, राजा परीक्षित जो थे ये कुरु के राजा थे। और उत्तर वैदिक काल में पंचाल का जो शासक था वो था प्रभान जैबली। ठीक है, ये एक दार्शनिक नरेश था, दार्शनिक भी था। ठीक है, और श्वेतकेतु जो था, राजा जनक जो थे उसके समय काल के दौरान उसके एक दार्शनिक हुआ करते थे। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन सी। सूची एक को सूची दो के साथ हमने मिलाना था। पुरापाषाण काल, मध्यपाषाण, नवपाषाण, उच्च पुरापाषाण, जो हमें वहाँ से एविडेंसेस मिली हैं, हमने देखना है कि कौन सी एविडेंस किस काल के साथ संबंधित है। जैसे पुरापाषाण काल, पुरापाषाण काल से हमें चिपड़ पाषाण उपकरण मिले हैं। ठीक है, पुरापाषाण काल जो चिपड़ पाषाण उपकरण है वो पुरापाषाण काल के साथ संबंधित हैं। वहीं पर लघु पाषाण उपकरण जो खास विशेषता है ये मध्यपाषाण काल की विशेषता है। लघु पाषाण उपकरण, माइक्रोलिथिक उपकरण जो मिले थे हमें मध्यपाषाण काल से संबंधित हैं। और नवपाषाण काल से संबंधित घिसे हुए पाषाण उपकरण हमें जो जब मिले थे वो हमने आइडिया लगाया, इतिहासकारों ने, विद्वानों ने आइडिया लगाया कि ये नवपाषाण काल के साथ संबंधित होंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं कि जो शैल चित्र ये उच्च पुरापाषाण काल की विशेषता है। ठीक है, चलिए इस प्रश्न का आंसर मिलाइए। सबसे पहले ए का आएगा तीन, ए का तीन, ए का तीन और बी का जो था वो था चार। ए का तीन और बी का चार, ये तो था ऑप्शन सी में। ठीक है, C is answer of this question. चलिए ये क्वेश्चन मैं पहले ही आपको करवा चुका हूँ, आप वीडियो को पॉज करके इसका आंसर दीजिए। ठीक है, कुरु के जो राजा कौन थे, कुरु के राजा कौन थे और कैकई के, काशी के, वत्सभूमि के। काशी के नरेश तो थे, आप सबको पता है, अजातशत्रु। ठीक है, कई बार इसी वीडियो में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, एक दो ऑप्शन रिपीट हुए हैं, बाकी लगभग क्वेश्चन सेम ही उन्होंने बना दिया था। काशी के नरेश जो थे अजातशत्रु थे। सी का मिलाओ चार, सी का चार कहाँ पर है भाई? ऑप्शन एक में। ठीक है, A is the answer of this question. A का होगा दो। कुरु के राजा जो थे वो थे राजा परीक्षित और कैकेयी के जो राजा थे वो थे अश्वपति और वत्सभूमि की राजा निशिकचू। ठीक है, चलिए, भारत में पुरापाषाणिक उपकरण सबसे पहले कहाँ मिले थे? वीडियो को पॉज कर लीजिए, बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए। सबसे पहले रॉबर्ट ब्रूस फ्रूट एक ब्रिटिश पुरातत्वविद थे, आर्कोलॉजिस्ट थे, उन्होंने भारत में पुरातात्विक सर्वे करने शुरू किए थे और जैसे जैसे वो सर्वे करते जा रहे थे आगे, और अठारह में उन्होंने मद्रास के निकट 1863 में उन्होंने मद्रास के निकट एक जगह पड़ती है पल्लवरम, वहाँ से पुरापाषाणिक उपकरण खोजे थे। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन सी। नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन ये कहता है कि नवपाषाण युग के पश्चात धातु युग आया। यस, ये बिल्कुल ठीक है, नवपाषाण युग के बाद ही धातु युग आता है, ये तो बिल्कुल सत्य कथन है, ये तो करेक्ट है। कुछ समय तक पाषाण उपकरणों का उपयोग भी साथ साथ चलता रहा, ये भी बिल्कुल सही है कि कुछ समय तक जो नवपाषाण युग के साथ साथ जो धातु युग था उनके जो उपकरण थे आपस में आगे भी चलते रहे। ऐसे ही होता है हर कालखंड के बाद, जैसे ही कोई नया काल शुरू होता है तो पिछली ही चीज़ें कुछ ना कुछ तो उनके साथ चलती ही रहती हैं। तो ये इसकी व्याख्या भी करता है। तो इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन ए। इजी क्वेश्चन था ये। सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। घोड़े की मृण मूर्ति हमें कहाँ से मिली है? आर्ययुक्त मृग पहिया कहाँ से मिला है? यज्ञ वेदी कहाँ से मिली है? शवादान एच बहुत इंपॉर्टेंट है, शवादान एच हमें कहाँ से मिला था? देखो घोड़े की मृण मूर्ति जो मिली थी वो हमें मिलती है मोहनजोदड़ो से, ठीक है। और आर्ययुक्त मृण पहिया जो हमें मिला था वो मिला था बनावली से। यज्ञवेदी हमें मिलती है कालीबंगा से, मैं बहुत बार करवा चुका हूँ। और शवाधान एच हड़प्पा से, ए का दो होगा, बी का एक, सी का चार, तो ये है ऑप्शन ए में। A is the answer of this question. ये आसान था, ये देखो रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन कुछ समय पहले, जब जैसे ये क्वेश्चन उन्होंने लगभग जून 2013 में पूछा था, ठीक है। तो ये मान के चलो कि 2013 से लेकर 2014, 15, 16, 17, 18 तक, 18 तक मैं लेता हूँ, 18 तक हम लिमिट बना लेते हैं कि 18 तक क्वेश्चन लगभग बहुत सारे रिपीट होते थे। और रिपीट भी इस तरह से होते थे, देखो जैसे उन्होंने पहले एक क्वेश्चन पूछा, उसी में से कुछ क्वेश्चंस के ऑप्शंस को चेंज किया, नया क्वेश्चन बना दिया, ऐसे ही वो कर रहे हैं। लेकिन 2018 के बाद क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल होते गए, ठीक है, स्टेटमेंट बेस्ड हो गए और लंबे लंबे क्वेश्चंस होने लगे। वो क्वेश्चन हम तभी कर पाते हैं जब हमारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हैं और फैक्ट के ऊपर हमारी पूरी तरह से पकड़ है, फिर वो क्वेश्चन ठीक होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। प्राचीनतम उपलब्ध भारतीय सिक्के किस धातु के बने हुए थे? सबसे पहले हम प्राचीन काल के बारे में जब हम आहत सिक्कों के बारे में पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि आहत सिक्के जो थे वो किस धातु के बने हुए थे। पाँचवीं और छठी शताब्दी बीसी में लगभग ये सिक्के चलते थे, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ बीसी के समय काल में आहत सिक्के चलते थे, ठीक है। और इन्हीं आहत सिक्कों में जो सिक्के थे वो पाए जाते थे तांबा और चांदी दोनों के, ठीक है। D is the answer. Harappa सभ्यता की वह कौन सी विशेषता थी जो समकालीन अन्य सभ्यताओं में ज्ञात नहीं है? ऐसी कौन सी चीज़ थी वो जो हड़प्पा सभ्यता में होती थी लेकिन जो उनकी समकालीन सभ्यता थी जैसे सुमेरियन सभ्यता थी उनमें वो चीज़ें ज्ञात नहीं थी। जैसे ऑप्शन है हमारे पास सूती कपड़ा, विशालकाय भवन, घिया पत्थर की मुद्राएं, हकीक के बने हुए मनके। देखो ये तो हकीक के मनके, घिया पत्थर की मुद्राएं और विशालकाय भवन जिस सब दूसरी जो समकालीन सभ्यता थी उनके साथ ये मैच करते थे। लेकिन सूती कपड़ा एक ऐसी विशेषता थी जो दूसरी अन्य सभ्यताओं के समय के दौरान वो उनको ज्ञात नहीं थी, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर था ऑप्शन ए। चलिए सूची एक में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद और सूची दो में उनके जो प्रवक्ता थे हमने देखना है कौन-कौन उसके साथ संबंधित है। जैसे जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद के जो प्रवक्ता हैं वो शाकाल थे, ठीक है। और यजुर्वेद के कण्व ऋषि थे और सामवेद के, सामवेद के सबको पता है, सामवेद के रणाणीय और अथर्ववेद के पिप्पलाद, ठीक है। चलिए ये सारे इनके प्रवक्ता थे, ठीक है। कोड में इसका आंसर होगा ए का चार, बी का एक, सी का दो और डी का तीन। तो ये है ऑप्शन सी में, ठीक है। C is the answer of this question. Buddha के समकालीन धार्मिक संप्रदायों का उल्लेख किस बौद्ध साहित्य में प्राप्त होता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। बुद्ध के समकालीन धार्मिक संप्रदायों का उल्लेख किस बौद्ध साहित्य में प्राप्त होता है? जब महात्मा बुद्ध जी थे उस समय उसके बिल्कुल समकालीन कुछ और भी साहित्य लिखे गए थे, ठीक है। और महात्मा बुद्ध के बारे में उन साहित्यों में भी उनका विवरण मिलता है, ठीक है। अम्बट सूक्त, महावंश, भद्रशाल जातक या फिर ब्रह्मजाल सूक्त। देखो महात्मा बुद्ध के जो समकालीन विवरण हमें मिलते हैं वो मिलते हैं हमें ब्रह्मजाल सूक्त में से, ठीक है। तो D is the answer of this question. यह भी अच्छा क्वेश्चन है। विदेह माधव का अपने पुरोहित गौतम राहुगण के साथ पूर्व दिशा की ओर जाने का कथानक निम्नलिखित किस में उल्लेखित है, ठीक है। ऑप्शन से हमारे पास गोपथ ब्राह्मण, वृद्धनायक उपनिषद, शतपथ ब्राह्मण या फिर ऐतरेय ब्राह्मण। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। शतपथ ब्राह्मण में ऐसा हमें विवरण मिलता है, तो सी इज द आंसर. चलिए सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन रिपीट कितनी बार हो चुका है, पहले ही इस क्वेश्चन पेपर में भी मैं आपको करवा चुका हूँ, इसी वीडियो में मैंने दो तीन बार ये क्वेश्चन आपको करवाया है, ठीक है। चलिए मिलाइए। शाक्य, शाक्य कुल के जो लोग थे वो कपिलवस्तु के थे, ठीक है। और कौलिये जो थे ये रामग्राम के थे, मौर्य, मौर्य पिपली वन के थे और लिच्छवी जो थे ये वैशाली गण के थे। अब इसका आंसर मिलाइए क्या होगा, ए का चार, बी का तीन, सी का दो और डी का एक। ठीक है, तो ये है ऑप्शन बी में। ठीक है, B is the answer of this question. चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित पाली धार्मिक ग्रंथों को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। ठीक, संयुक्त निकाय, सुतनिपात, चुलवग या फिर बुद्ध वंश। सुत्त पिटक के टोटल पांच निकाय हैं, उनमें से ये थर्ड नंबर पर आता है, this is the third one. ठीक है, और जो चुलवग है ये चौथा निकाय है, ये फोर्थ नंबर पर आता है। सबसे पहले आएगा संयुक्त निकाय, उसके बाद आएगा चुलवग, उसके बाद आएगा सुतनिपात और उसके लास्ट में आता है बुद्धवंश। ठीक है, तो इसकी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हम जाके आंसर देखेंगे तो आंसर आएगा इसका एक, दो, तीन और चार। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इनकी जो क्रम संख्या है वो ऊपर नीचे है, जैसे दो बाद में आया है, तीन पहले आया है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, लेकिन ये ऑलरेडी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इनको व्यवस्थित कर रखा है। ठीक है, तो C is the answer of this question. हड़प्पीय स्थलों में से नगर योजना के अंतर्गत गढ़ी नगर का मध्य भाग और बाहरी भाग प्राप्त हुए हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। हड़प्पीय स्थल हमें बहुत सारे ऐसे मिले हैं जहाँ से हमें गढ़ी मिलती है, नगर का मध्य भाग, नगर का निचला भाग और बाहरी भाग प्राप्त होते हैं। ऐसी कौन सी जगह से हमें ये वाले स्थल हमें मिलते हैं? तो कुणाल से, लोथल से, रंगपुर से या धौलावीरा से। देखो हड़प्पीय स्थल धौलावीरा से हमें नगर योजना के अंतर्गत गढ़ी, नगर का मध्य भाग, बाहरी भाग प्राप्त होता है। जो धौलावीरा है ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। ठीक है, मैं पहले भी आपको इसके बारे में समझा चुका हूँ। तो आंसर होगा सिर्फ चार, केवल ऑप्शन चार, D is the answer of this question. सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। दीघ निकाय, खुद्दक निकाय, विनय पिटक या अभिधम्म पिटक। ठीक है, काफ़ी रिपीट होता है ये क्वेश्चन, पहले भी पूछा है। देखो मैंने पहले ही आपको कहा है कि ये वाला जो हमारा सेक्शन है, इस सेक्शन में से बुद्धिज़्म और जैनिज़्म के ऊपर क्वेश्चन तो पूछे जाते हैं, पहले ही मैं आपको समझा चुका हूँ। किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ये आपके सामने है। जितने भी निकाय हैं वो किसके साथ संबंधित हैं उनके ऊपर क्वेश्चन जो यूजीसी बनाता है, अभी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बना रहा है। तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम ये क्वेश्चन तो छोड़ के नहीं जाने वाले, ठीक है, पढ़ के जाएंगे, इनको करके जाएंगे अच्छे से, ताकि हमारा जब एग्ज़ाम हो हमारा कॉन्फिडेंस उतना ही अच्छा हो जाए। चलिए, दीघा निकाय, खुद्दक निकाय, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये किसके साथ संबंधित है, मिलाइए इसको। देखो जो दीघा निकाय है महापरिनिर्वाण सूक्त के साथ संबंधित है, और खुद्दक निकाय ये धम्म पद के साथ संबंधित है, विनय पिटक खंदक के साथ और अभिधम्म पिटक कथा वस्तु के साथ। ठीक, अब इसका आंसर मिलाइए क्या होगा, ए का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन। तो A is the answer of this question. चलिए let's move on the next question. निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर देखिए, निम्न पुरापाषाण काल, शिकार, खाद्य संग्रहण, ठीक है, बिल्कुल निम्न पुरापाषाण काल की ये तो विशेषता थी, वहाँ पर लोग शिकार भी करते थे, खाद्य का संग्रहण भी करते थे। ठीक है, उच्च पुरापाषाण काल शिकार खाद्य संग्रहण, यस, ये भी बिल्कुल ठीक है। ठीक है, उच्च पुरापाषाण काल की ये भी विशेषता थी। और नवपाषाण काल खाद्य उत्पादन होता था, ये भी ठीक है। और ऑप्शन सी जो है ना, मध्यपाषाण काल शिकार खाद्य संग्रहण, देखो यहाँ पर देखो केवल मध्यपाषाण काल के समय काल के दौरान वो शिकार भी करते थे और खाद्य संग्रहण भी करते थे, ये तो इतना ठीक है, लेकिन इतना ठीक नहीं है। ज्योतिषी ये मानता है कि यहाँ पर पशुपालन का भी काम शुरू हो चुका था मध्यपाषाण काल के दौरान। केवल शिकार करना ही उनका काम नहीं था, खाद्य संग्रहण करना ही उनका काम नहीं था, वो आगे पशुओं को पालतू भी बनाते थे। ठीक है, पशु पालना शुरू कर चुके थे। तो सी यहाँ पर बिल्कुल मिसमैच है, तो C is the answer of this question. राजा सुदास, जिसके विषय में ऋग्वेद में वर्णन है कि उसने दस राजाओं को पराजित किया था, किस जन से संबंधित थे? देखो ये भी क्वेश्चन मैं पहले ही आपको समझा चुका हूँ कि राजा सुदास जो थे, ये तो राजा थे एक जन के, ये राजा थे उस समय, जो भरत जन था वहाँ उसके राजा थे, लेकिन उसके साथ जितने भी दूसरे राजाओं का नाम हमें मिलता है, ठीक है, जिनको उन्होंने पराजित किया था, वैसे वो जन के जो प्रमुख हुआ करते थे, राज्य के राजा नहीं थे। ठीक है, ये कहना गलत होगा कि उन्होंने राजाओं के साथ युद्ध किया था, उन्होंने जन प्रमुखों के साथ युद्ध किया था। ठीक है, ये तो संभव नहीं है ना कि एक तरफ दस राजा यदि लड़ते होते तो दूसरी तरफ एक राजा होता तो वो क्या वो युद्ध जीत जाता, इतना आसान तो नहीं था। ठीक है ना, तो वो छोटे-छोटे जनों के प्रमुख हुआ करते थे जिनको विश्वामित्र ने इकट्ठा किया और बाद में उनके साथ युद्ध किया परशुनी नदी के ऊपर। मतलब उनको हराना आसान था, इसीलिए हरा दिया होगा, मैं ऐसा मानता हूँ, आप कैसा मानते हैं लिखिएगा। तो जो राजा सुदास थे वो त्रिस्तु जो उनका जन था उसके साथ संबंधित थे। ठीक है, जिसका विवरण हमें ऋग्वेद में मिलता है। तो C is the answer of this question. पुरातात्विक स्थल है, उनकी हमने पहचान करनी है। बघौर, बघौर हमें मिलता है राजस्थान का मध्य पाषाणिक स्थल है, बघौर राजस्थान में पड़ता है, मैं पहले ही आपको करवा चुका हूँ। ब्रह्मगिरी जो है, ब्रह्मगिरी आपको कर्नाटक के महापाषाणिक स्थल के नाम से विख्यात मिलेगा। और माहेश्वर जो है ये आपको मिलेगा मध्य प्रदेश का ताम्रपाषाणिक स्थल। ठीक है, और टेकलकोटा ये आपको मिलेगा कर्नाटक का नवपाषाणिक स्थल है टेकलकोटा। अब इसकी क्रोनोलॉजी मिलाइए, ए का तीन, बी का दो, सी का एक और डी का चार। तो ये है ऑप्शन बी में, बी इज़ द आंसर. आदि ऐतिहासिक स्थल से हमें मोटे रेशम के धागे का प्रमाण मिला है, आहार से, इनाम गांव से, नवदा टोली से या निवासा से। जून 2012 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये हमें मिलता है निवासा से। ठीक है, डी इज़ द आंसर. ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपकी अंडरस्टैंडिंग मांगता है। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक अभिकथन है और दूसरा उसका कारण आर है। अभिकथन ये कहता है कि प्रारंभिक आर्य आदिवासी सिंधु नदी तथा इसकी उपनदियां के द्वारा प्रतिनिधित्व की जाने वाली सात नदियों की जमीन पर आधिपत्य स्थापित करने में संलग्न रहे थे। यस, ये तो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और विभिन्न आर्य जनजातियों के बीच संघर्ष दृष्टिगोचर होता है, ये भी बिल्कुल सत्य है, ठीक है। क्यों? ये देखो, क्योंकि शुरू शुरू में जब आर्य आए थे भारत में, जब आर भारत में जब उन्होंने सिंधु नदी के ऊपर अपना आके अधिकार जमाया था, उन्होंने सिंधु वासियों को वहाँ पर क्या किया क्या नहीं किया ये तो विद्वान ही जानते हैं। जब उन्होंने आके वहाँ पर रहन बसेरा किया, रहना शुरू किया, तो उनका जो सैंधव प्रदेश के साथ जितना भी है उनके साथ विवाद चलता ही रहा था, ठीक है। ये चीज़ें हमें थोड़ी-थोड़ी उनकी एविडेंसेस मिलती हैं कि उन्होंने सिंधु घाटी के जो लोग थे उनको आक्रमण करके ख़त्म कर दिया होगा। तो विभिन्न आर्य जनजातियों के बीच में संघर्ष जो दृष्टिगोचर होता है ये भी हमें पता चलता है। तो दोनों कथन ठीक है, ये इसकी व्याख्या भी करता है, तो आंसर होना चाहिए यहाँ पर ऑप्शन डी। यहाँ डी में है, ए और आर दोनों सत्य हैं और ए की सही व्याख्या आर भी है, ठीक है। चलिए, ताम्र युग, लोह युग, कांस्य युग और पाषाण युग, इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सबसे पहले कौन सा युग आता है, उसके बाद कौन सा युग आता है। यहाँ पर सिंपल, आप सिंपल देखिए, सबसे पहले तो चार आएगा, है ना। जो पाषाण युग है सबसे प्राचीन है, तो पाषाण युग को हम सबसे पहले रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन तो हम एलिमिनेट कर देंगे, ए और बी दोनों इस तरह से कट जाएंगे। उसके बाद, उसके बाद क्या है कि पाषाण युग के बाद आता है ताम्र पाषाण युग, तो सिंपल सा था, ठीक है। चार के बाद सीधा एक आएगा, चार के बाद एक आएगा यहाँ पर ऑप्शन सी में, ठीक है। उसके बाद कांस्य युग आता है और लास्ट में आता है लौह युग, ठीक है। लौह युग सबसे लास्ट में आता है, तो आंसर होगा ऑप्शन तीन, ठीक है। C is answer of this question. निम्नलिखित देवताओं का ऋग्वैदिक काल समाज में उनके महत्व के अकॉर्डिंगली क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है कि सबसे ज़्यादा महत्व किस देवता को दिया जाता था। अग्नि को, वरुण को, इंद्र को, मारुत को, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा है। वैदिक काल के प्रमुख देवताओं में आते हैं, एक तो आते हैं इंद्र, अग्नि, वरुण, सोम, मारुत, ये सारे के सारे देवता ऋग्वैदिक काल के देवता माने जाते हैं। अब ये इनमें से हमें देखना है कि ऋग्वेद काल के समय के दौरान कौन से देवता को सबसे ज़्यादा पूजा जाता था, सबसे ज़्यादा उसकी स्तुति की जाती थी, ठीक है। तो सबसे पहले हम उसको लेके आएंगे, ठीक है। तो ऋग्वेद काल में सबसे जो महत्वपूर्ण देवता थे वो थे इंद्र। इंद्र को पुरंदर भी कहा जाता था, ठीक है। और इंद्र की स्तुति पर ढाई सौ सूक्त आपको ऋग्वेद का, ऋग्वेद में लिखे हुए मिलते हैं। कितने? ढाई सौ, टू फिफ्टी।
और दूसरे नंबर पर जो देवता आते हैं जिनको महत्वपूर्ण स्थान मिला हुआ है वो है अग्नि। तो अग्नि देवता को दूसरे नंबर पर रखा गया है। इनकी स्तुति में लगभग 200 सूक्त आपको मिलते हैं, ठीक है। और तीसरे नंबर के प्रमुख देवता थे वरुण, ठीक, इनको थर्ड नंबर पर रखा गया था। और जो जल निधि का प्रतिनिधित्व करते थे वरुण देवता, ठीक है। मारुति जो थे ये आंधी तूफान के देवता माना जाता है, ये नंबर 4 पर आएंगे, ठीक। तो सबसे पहले आएगा 3, फिर 1, फिर 2, फिर 4, 3 1 2 4। तो ये था ऑप्शन बी में, तो B is the answer of this question. ये क्वेश्चन थोड़ा सा आसान था, सूचियों के ऊपर डिपेंड क्वेश्चन जो होते हैं ना, लगभग कूट में जाके हम उनको निकाल लेते हैं, ठीक है। तो एक तरफ लेखक हैं, उनके द्वारा लिखे गए ग्रंथ हैं, ये तो बहुत बार रिपीट हुए हैं, तो आपको याद हो गए होने चाहिए, यहाँ तक तो आते आते आपको याद हो गए होने चाहिए। 94 क्वेश्चन पर पहुँच गए हम। मुझे उम्मीद है कि आपने जितने भी क्वेश्चन किए होंगे सभी क्वेश्चन आपको बिल्कुल थॉरली याद हो गए होंगे। अगर इन क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन या फिर कोई फैक्ट रिपीट होता है तो आप ज़रूर उसका आंसर निकाल पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर लेखक हैं सूची 1 में और सूची 2 में उनके द्वारा लिखे गए जो ग्रंथ हैं, मिलाइए इसको। कौटिल्य ने किस ग्रंथ की रचना की थी? कौटिल्य के बारे में हम जानते हैं कि कौटिल्य ने अर्थशास्त्र की रचना की थी, ठीक है। कौटिल्य जिनको हम चाणक्य भी कहते हैं, उन्होंने अर्थशास्त्र की रचना की थी। भद्रबाहु ने रचना की थी कल्पसूत्र की, ठीक है, याद रखिएगा, भद्रबाहु ने रचना की थी कल्पसूत्र की। और कात्यायन ने स्मृतियों की रचना की थी, ठीक है। और पतंजलि के बारे में तो आप जानते हैं, महाभाष्य लिखा था पतंजलि ने। पतंजलि के और भी ग्रंथ हैं, आप उनको भी एक बार फिगर आउट करके देख लो ताकि आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने मुश्किल ना लगे, ठीक है। ए का 4 था, बी का 3, सी का 1 और डी का 2। A is the answer of this question. निम्नलिखित को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसको भी आप एलिमिनेट करके लगा सकते थे, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था। इंडिका, ऋग्वेद, अर्थशास्त्र, त्रिपिटक। देखो सबसे प्राचीन जो ग्रंथ है हम जानते हैं कि वो ऋग्वेद है, इंडिका वगैरह सब बाद में लिखे गए थे, ठीक है, ऋग्वेद है। तो यहाँ पर देखिए कि जो 2 नंबर पर ऑप्शंस हैं वो, वो तो आपका आंसर हो सकता है, ए नहीं होगा और सी भी नहीं होगा। अब हमारे पास 50% क्वेश्चन ठीक हो गया हमारा यहाँ तक, ठीक है। अब देखिए आपको एक चीज़ याद रखनी है कि ऋग्वेद के बाद लिखे गए थे त्रिपिटक, याद रखना ऋग्वेद के बाद त्रिपिटक लिखे गए थे और उसके बाद लिखा गया था अर्थशास्त्र। और इंडिका जो है ये बहुत बाद में लिखा गया ग्रंथ है, इंडिका बहुत बाद में लिखा गया ग्रंथ है। और ऋग्वेद के बाद लिखे गए हैं त्रिपिटक, उसके बाद लिखा गया था अर्थशास्त्र और अर्थशास्त्र के बाद लिखा गया था इंडिका। इस तरह से हम यदि इसका कूट में आंसर देखते हैं तो सबसे पहले 2 आएगा, फिर 4 आएगा, फिर 3 आएगा, फिर 1 आएगा। तो ये है ऑप्शन, ऑप्शन डी में, ठीक है, D is the answer of this question.
चलिए सूचियों को मिलाइए, नदियां हैं और जो शहर हैं कौन सी नदी के ऊपर बने हुए थे, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान जितने भी शहरों की एक्सकवेशंस हमें मिलती हैं वो कोई ना कोई किसी ना किसी नदी के किनारे पर बसा हुआ शहर था। सिंधु नदी के ऊपर बसने वाला शहर था मोहनजोदड़ो, याद रखिएगा, बहुत बार ये तो रिपीट भी हो चुका है। और रावी नदी के तट पर बसने वाला शहर है वो है हड़प्पा, ठीक है। और घग्गर नदी के ऊपर कालीबंगा, ठीक है, कालीबंगा जो था वो घग्गर नदी के ऊपर बसा हुआ शहर था। और सतलुज के ऊपर पंजाब में पड़ने वाला ये रोपड़, ठीक। ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, मिलाइए इसका आंसर होगा ए का दो, बी का चार, सी का एक, डी का तीन। तो option A is the answer of this question. आपने देखा होगा कि जो जी सी मैक्सिमम क्वेश्चन से आंसर जो है ना वो ऑप्शन ए लगा रहा है। कूट में यदि हम देखते हैं ना तो मैंने यहाँ तक देखा है कि 96 में से लगभग 30 के आसपास ऐसे ऑप्शंस होंगे जो ऑप्शन ए ए ए सब जगह पर ए ही ठीक हुआ है। तो इससे भी एक आइडिया लगता है कि यदि हम हमें कुछ भी नहीं पता है ना तो आप ऑप्शन ए को अटैम्प्ट करके चल जाओ, प्रोबेबिलिटी उसकी कंपैरेटिवली दूसरे ऑप्शन से ज़्यादा होगी ठीक होने की। अगर आप ऐसे गैस करके चलना चाहते हैं तो इस तरह से सोचा करो। मैंने यहाँ तक देखा है कि 96 क्वेश्चन यदि मैंने UNIT 01 के यहाँ पर सॉल्व किए हैं तो इसमें मैंने पाया है कि लगभग जितने भी क्वेश्चन थे उनमें मोस्टली जो ऑप्शन ठीक होता है वो ऑप्शन ए ठीक हो रहा है, ना बी हो रहा है, ना सी हो रहा है, ना डी हो रहा है, ज़्यादा ए ही हो रहा है। तो अगर हमें किसी क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल भी नहीं पता है तो हम इस तरह से गैस भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। कार्नेलियन ब्रीड, तामर, आर्कमेडू, तामर लिप्ति। आर्कमेडू जो था ये एक बंदरगाह थी, ठीक है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, बार बार रिपीट होता है। आर्कमेडू एक बंदरगाह थी, ठीक। अब सी का दो, सी का दो मिलाइए यहाँ पर किस ऑप्शन में, लगभग यहाँ पर तीन ऑप्शन ऐसे हैं जहाँ पर सी का सी का दो है, ठीक है। तो इस तरह से तो नहीं जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। जो कार्नेलियन ब्रीड थे ये हड़प्पा की विशेषता रही है, तो कार्नेलियन ब्रीड को मिलाइए आप ए का तीन, तो ए का तीन कौन से ऑप्शंस में है, तो, तो ए का तीन यहाँ पर केवल ऑप्शन डी में ही है, ठीक है। तो सीधा जाइए आप, D is answer of this question. और ताम्र की विशेषता रही है, राजस्थान में बहुत सारे स्थल हमें ताम्र पाषाण काल से संबंधित मिले हैं और ताम्र लिप्ति ये बंगाल में हमें मिलती है, ठीक। चलिए इस प्रश्न का उत्तर पता लग गया आपको, option D is answer of this question. गणतंत्र, उत्तरी काली पॉलिश वेयर और गिरनार अभिलेख शाक्य। गिरनार अभिलेख के बारे में तो आपने जाना ही होगा, है ना। तो गिरनार अभिलेख रुद्रदामन के द्वारा बनाया गया था। तो सी का एक मिलाइए यहाँ पर सीधा ही, सी का एक। अब कूट में देखिए इसका आंसर क्या हो सकता है, सी का एक, सी का एक यहाँ पर ऑप्शन दो में है, ठीक है, बी और सी में। तो ना तो ए होगा, ए भी कट जाएगा और डी भी कट जाएगा यहाँ पर, ठीक। अब आगे पढ़िए, जो गणतंत्र राज्य हुआ करते थे वो छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में आपको मिलते हैं, ठीक है। गणतंत्र राज्य जो थे ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व की विशेषता रही है। और उसके बाद आप देखिए कि उत्तरी काली पॉलिश वेयर जो थे ये गंगा के जो मैदान है यहाँ से हमें मिलते हैं। और उसके बाद शाक्य, ये कपिलवस्तु के रहने वाले थे। इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगा के देखो इसका आंसर क्या होगा, B, B is the answer of this question, क्योंकि सबसे पहले ए का दो आएगा तो बी का चार आएगा, सी का एक और डी का तीन, ठीक है। तो B is the answer of this question. Rigveda में पंचजन किसे द्योतित करता है? आर्यों की पांच जनजातियां, अनार्यों की पांच जनजातियां, एक गांव के पांच मुखिया, पांच गांव के मुखिया। देखो ऋग्वेद में पंचजन के बारे में आपने पढ़ा होगा, जो दस राज्य युद्ध हुआ था उसमें इनका विवरण आपको बहुत बार मिलता है, वो केवल ऋग्वेद में ही मिलता है। तो ये आंसर आपको पता ही है, इसका आंसर कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था। आर्यों की ये पांच जनजातियां थी, ठीक है। अब यूजीसी ने लगभग छः के आसपास उन्होंने जनजातियां लिख दी थी। उन छः जनजातियों में उन्होंने पूछा था कि ऋग्वेद में कौन सी जाति का, कौन सी जनों का विवरण आपको मिलता है। जैसे पांच जन हैं, कबीले हैं, अनु, द्रहु, पुरु, तुवर्स, यदु, इनमें से कौन सा ऐसा जन था जो ऋग्वेद में इनका विवरण मिलता है, ऐसे क्वेश्चन उन्होंने पूछा था। अब आपने याद रखना है कि ये पांच जन कौन-कौन से थे। एक था अनु, याद रखना अनु, और दूसरा था द्रहु, और तीसरा था पुरु, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और चौथा था तुवर्स, ठीक है, तुवर्स, और फिफ्थ वन था यदु। याद रखिएगा इनके बारे में, कहीं से भी क्वेश्चन जो किसी भी तरह का बना के पूछ सकता है। यहाँ पर टोटल 99 क्वेश्चन मैंने देखा है कि जो UNIT 01 में पूछे गए हैं। यहाँ से बहुत कुछ हमने सीखा है। देखो, एक तो हमें ये पता लगा है कि यूजीसी का क्वेश्चन बनाने का तरीका कैसा है। अगर हम UNIT 01 में दिए गए सभी चैप्टर्स को पढ़ते हैं तो इसमें हमने देखा है कि पुरातात्विक स्रोतों के ऊपर भी क्वेश्चन आए हैं, उत्खनन के ऊपर आए हैं, पुरालेख विद्या के ऊपर भी, मुद्रा राक्षस की जानकारी, सारे जितने भी हमें साहित्य के स्रोत हैं उनके ऊपर क्वेश्चन यूजीसी ने पूछे हैं। लगभग सभी के बारे में हमने पढ़ना है। जो इम्पोर्टेंट सेक्शन था वो सिंधु घाटी सभ्यता था, ठीक है, उसकी सीमा विस्तार, उसमें से जितने भी हमें इम्पोर्टेंट चीज़ें मिली हैं उसके ऊपर क्वेश्चन यूजीसी बना रहा है। उनकी शासन विधि, सिंधु घाटी सभ्यता का हताश कैसे हुआ था, इनके ऊपर यूजीसी ने क्वेश्चन पूछा है। इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ठीक है। वहीं पर हमें वैदिक पीरियड के ऊपर क्वेश्चन मिले हैं जो उनकी राज्य व्यवस्था के ऊपर पूछे हैं, महाजनपद काल के ऊपर क्वेश्चन पूछे थे, गणतंत्रीय राज्य। देखो यूजीसी का जो क्वेश्चन पूछने का तरीका आपने जैसे ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है आपने देख ही लिया है।
अब हमारे पास आता है कि हमने इसको पढ़ना कैसे है, कौन सी बुक से पढ़ना है। मैंने देखा है कि एन सी ई आर टी में लगभग बेसिक सी टर्म्स दे रखी हैं, उसमें ज़्यादा क्वेश्चन इतने ज़्यादा नहीं है कि यदि हम केवल एन सी ई आर टी ही पढ़ें तो हमें हमारा यहाँ से कंटेंट कवर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको एन सी ई आर टी तो पढ़नी ही चाहिए। मैं हमेशा ही कहता हूँ कि एन सी ई आर टी को एक बार यदि आप गो थ्रू कर लोगे तो मोस्टली मुझे लगता है कि आपका काफ़ी ज़्यादा कंटेंट कवर हो जाएगा। तो ये सिलेबस का जो UNIT 01 है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमने केवल UNIT 01 के ऊपर अच्छे से पकड़ बना ली तो संभव है कि आपकी जो आगे वाली यूनिट्स हैं आप उनको बहुत अच्छे से पढ़ लोगे, क्योंकि यदि हमारा बेसिक क्लियर है तो संभव है कि आगे वाले जो कंटेंट है हमारे दिमाग में भी आने लग जाएंगे और हमें हिस्ट्री पढ़ने में मज़ा भी आएगा। कई बार होता है ना कि हम पढ़ते हैं, हमें याद ही नहीं हो रहा कुछ भी, हमें समझ नहीं लग रहा ये बुद्धिज़्म क्या था, जैनिज़्म क्या था, ये सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी, आर्यन क्या करके आ गए, कहाँ से आ गए। हम यदि बोर होने लग जाए ना तो हमारा जो इंटरेस्ट है ना वो वहाँ से ख़त्म हो जाता है। अगर इंटरेस्ट हम बिल्ड नहीं कर पाए तो आगे वाली हिस्ट्री जो है ना, उसके आगे मौर्यन पीरियड है, आगे उसके गुप्ता पीरियड आएगा, उसके बाद महाजनपद काल के बाद कितने सारे आगे तो साउथ के कितने वंशज हैं जिनके नाम भी थोड़ा मुश्किल है, याद भी नहीं होते, मुझे तो नहीं होते थे, आपको क्या होते हैं तो मुझे लगता है कि आप कर लोगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको धीरे धीरे करके सारे करवाऊंगा। तो हमारी जो टोटल सारी की सारी वीडियोस अभी आने वाली हैं वो इसी के ऊपर आधारित रहेंगी। सिलेबस को हम पकड़ के चलेंगे, अगर सिलेबस को हमने छोड़ दिया तो फिर हमारी तैयारी नहीं उस तरह से होगी। सारी टर्म्स मैं आपको करवाऊंगा, हिस्टोरिकल टर्म्स जितनी भी हैं सारी मैं आपको एक एक करके करवा दूंगा। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, यूट्यूब पर सारी हिस्टोरिकल टर्म्स मिल जाएंगी। यूनिट्स का सिलेबस हम धीरे धीरे करके एक्सप्लेन कर देंगे, वो भी आपको हमारे चैनल के ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आपने सिलेबस 1 के UNIT 01 को देखा है, जो काफ़ी मुश्किल नहीं है, जो काफ़ी आसान है। मुझे लगता है कि जिसने थोड़ा सा प्राचीन काल को अच्छे से पढ़ना शुरू किया है, जिसकी थोड़ी सी बेसिक ठीक है, ये 3-4 सेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे वैदिक पीरियड हो गया, हड़प्पा सभ्यता से क्वेश्चन आ गए हैं, इनके साहित्य के ऊपर क्वेश्चन आ गए हैं, और इनकी जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं उनके ऊपर जो जिसी क्वेश्चन बना रहा है, तो ये हमारे लिए इजी हो जाएगा। यहाँ से यदि 1 से 2 क्वेश्चन, 4-3 क्वेश्चन आ जाते हैं तो हम उसको अच्छे से कर ले जाएंगे। 2-3 क्वेश्चन यदि हमारे बिल्कुल 100% श्योर होकर ठीक होते हैं तो संभव है कि आपको उतना एज मिल जाएगा, आपका नेट या फिर जेआरएफ होने की संभावना उतनी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो ये था UNIT 01 का सिलेबस, उसके साथ पूछे गए जितने भी आज तक के क्वेश्चन थे, ठीक है। हमने लगभग 99 क्वेश्चन के आसपास क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, जो हमें ये दिशा देते हैं कि हमने अब इस यूनिट में क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। यूनिट की तैयारी मैं आपको डीपली कराऊंगा, बिल्कुल डेप्थ जाके करवाऊंगा। मैंने कम से कम 3 से 4 बुक्स को मैंने शामिल करके इसका पूरा कंटेंट तैयार किया है, जिसमें हमने पप्पू सिंह प्रजापति की बुक है, सौरभ चौबे की बुक है, केसी श्रीवास्तव जी की बुक है और उपेंद्र सिंह की बुक है। लगभग ये 4 बुक्स को हमने शामिल करके कंटेंट तैयार किया है।
अगर आप इन चार बुक में से कोई भी बुक पढ़ रहे हो तो हमारी वीडियोस से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। हमने इन चार बुक्स का निचोड़ निकाला है, उसमें से हमने बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो हमने इन चार बुक्स को पढ़ने के बाद निकाले हैं। मुझे उम्मीद है कि यदि आप ugc NET exam की तैयारी कर रहे हैं और साथ साथ किसी यूपीएससी वगैरह किसी अन्य कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप हमारी वीडियोस देखते हैं, हमारे कोर्सेज़ वगैरह देखते हैं, तो निश्चित है कि आपका कंटेंट में आपको कभी भी कमी नहीं रहेगी। और हम इसको इतनी डिटेल में आपको करवाएंगे कि आपको किसी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना तो आपको पप्पू सिंह प्रजापति की पढ़ने की पड़ेगी, ना सौरभ चौबे या फिर अन्य जिस भी राइटर को आप पढ़ रहे हैं, जैसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट किसी श्रीवास्तव जी हैं और उपेंद्र सिंह जी को बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं। हमने इन सभी बुक्स को पढ़ा है, उसके बाद इन चारों बुक्स को मिला कर के हमने पूरा कंटेंट तैयार किया है, जिसके पीडीएफ्स आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और साथ साथ उसको हमने पिन भी कर दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के साथ साथ पिन कमेंट में भी हमने उसको पिन कर दिया है ताकि आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकें। विश करते हैं कि आपका ये एग्ज़ाम अच्छा हो, क्योंकि मेहनत बहुत करते हैं, हिस्ट्री का सिलेबस बहुत वास्ट है, इतने वास्ट सिलेबस को याद रखना बड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी आप कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आपका मंतव्य है, आपका मोटिव है जेआरएफ क्वालिफाई करना। तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। चलिए फिर wish you all the very best.